नमस्कार भाई, क्या हाल? बढ़िया। आज बात कर रहे हैं JEE Advanced 2020 की। एनालिसिस नहीं करना है इसलिए उस पर बात नहीं कर रहा हूँ, उसका वीडियो अलग है, उसको जरूर देखिएगा आप, आपको पता पड़ेगा। अच्छा, जो भी इस तरह के वीडियोस हम बनाते हैं वो उनके लिए भी कारगर हैं जो इस साल 12वीं दे रहे हैं और इसी साल के साथ अगले साल यानी कि 2021 में वो अपना पड़ाव डालेंगे, यानी कि 2021 में अपना JEE Advanced का एग्जामिनेशन देंगे। और ये उनके लिए भी काम की बात है जो JEE 2022 में देने वाले हैं। जो JEE 2021 में देने वाले हैं उनके लिए तो काफ़ी सारे सवाल वो अब कर सकते हैं। और पेपर जैसा कि आप जानते हैं JEE Advanced का लेवल काफ़ी अच्छा होता है फिजिक्स का। इस बार भी पेपर बहुत अच्छा आया है। कुछ एक आध सवालों में एम्बिग्यूटी है जो टीचर्स या मैं पेपर वन में डिस्कस करने वाला हूं आप लोगों के सामने, तो आपको दिखाई देगा कि हम क्या कर रहे हैं। पेपर के सवाल अच्छे हैं, एक एक सवाल को चालू करते हैं और ढंग से डिस्कशन करते हैं। तो बिना टाइम खराब करे, बिना फालतू की बात करें, अभी बात करते हैं सवालों की। सबसे पहला सवाल जो कि जैसे कि आज आप सब लोग जानते हैं कि कल रात में अपनी ये अपलोड हो गए थे सवाल, तो उनको अच्छे से बना के आपके सामने लाने में समय लगा और अपन उसको अब ला रहे हैं। सुने कैसे। पहला सवाल, a football of radius r is kept on a hole of radius r, r less than r, made on a plank kept horizontally. One end of the plank is now lifted so that it gets tilted, making an angle theta from the horizontal. Basically उसने क्या करा, ध्यान से समझे, मैं समझाने पे ज्यादा फोकस करूंगा, सॉल्यूशन आपके सामने आता जाएगा। उसने क्या करा कि एक ऐसे फ्रेम था, उस फ्रेम में उसने ऐसे छेद कर दिया, जो छेद का डायमीटर था और जो फुटबॉल का डायमीटर है, तो छेद का जो डायमीटर है या जो छेद है उसका डायमीटर कम है और फुटबॉल का डायमीटर ज्यादा है, तो फुटबॉल उसमें फंसेगी तो नहीं। अब उसने जो अंदर निकलेगी तो नहीं। अब जो अभी फुटबॉल है उसको आप ऐसे ऐसे उठाओगे, ठीक, अब जब आप उसको ऐसे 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 उठाओगे तो उठाते वक्त उसने पूछा बताओ कि कब ऐसा होगा कि ये घूम के नीचे गिर जाए। सवाल को समझे अच्छे से, क्या कह रहा है वो, ध्यान समझो। Figure below the maximum value of theta so that the football does not start rolling down the plank, plank satisfies. यानी कि जब ये गिरने लग जाए, कौन गिरने लग जाए, ये फुटबॉल। जैसे जैसे उठाओगे कैसा होगा, फुटबॉल गिर सकती है। हाँ सर गिर तो सकती है, बिल्कुल सही बात। तो इसके लिए उसने फिर चार ऑप्शन दे दिए, चारों कंडीशन को लेके। क्या मेरी बात क्लियर है? क्या सवाल पहली बात समझ में आया है अपने को? हाँ भाई, क्या है, एक ऐसे ओरिजिनल प्लैंक था, उसमें एक छेद करा, छेद या एक गड्ढा बनाया, वो गड्ढा जो था बेसिकली उसका जो डायमीटर था वो आपके फुटबॉल से कम था, वो फुटबॉल से कम था। अच्छा भाई, अगर वो कम था तो फिर हमने उसको ऐसे घुमाना चालू करा, जब घुमाना चालू करा तो एक एंगल ऐसा आएगा जब ये गिर जाएगा, तो जिस एंगल पर जस्ट गिरेगी वो हमसे पूछा गया और उसके चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि ये जो आपके पहले सवाल जो आपके थे ये सिंगल करेक्ट वाले थे। कैसे थे? सिंगल करेक्ट वाले। चलो भाई आगे चलते हैं। अच्छा भाई आगे बढ़ते हैं। देखो भाई अब इसका सॉल्यूशन देखना चालू करते हैं अपन। देखो कैसे? देखो भाई, अच्छा अगर आप बहुत ध्यान समझो तो ये जो आपका आर दे रखा है ना, देखो ये आर ऐसे, ये आपका आर, अगर आप बहुत ध्यान समझो तो ऐसे टक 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 टक, ये एक और ऐसे, ये जो यहां से एक आ रहा है, ये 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 दो जगह मिलेगा ना, ऐसे आपको समझ में आ रहा होगा, ये ऐसे एक जगह। फिर से देखो, ये ऐसे बना के बताता हूं तुमको, ये कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल, ये ऐसे, ठीक। तो जो आप अगर आप इस छेद को ऐसे देखो ध्यान से तो आपको समझ में आएगा कि ऐसे टक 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 टक, एक ऐसे N1 मान लो और एक ऐसे टक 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 N2 मान लो। अगर तुम बहुत ध्यान से समझोगे इस बात को तो जैसे जैसे आप ये एंगल बढ़ाओगे वैसे वैसे गिरेगा। तो सोचो ये इसके अबाउट टॉपल करेगा, तो जब ये जस्ट गिरने वाला होगा तो कौन जीरो हो जाएगा? देखो N2 तो रहेगा, पर क्या N1 zero हो जाएगा जो यहां से आ रहा होगा? बोलो क्लियर? ये ऐसे नॉर्मल रिएक्शन लगेगी, समझ में आ रहा है पहली बात? नॉर्मल रिएक्शन कैसे लगती है बोलो क्लियर है? तो नॉर्मल रिएक्शन ऐसे लगी है, N2 और ये, सॉरी ये N2 और ये N1, कौन जीरो हो जाएगा? N1, तभी तो ये गिरेगा। अच्छा हाँ सर, ये बात तो मेरे को समझ आई। अब सोचो, अब सोचो, अब सोचो, अब सोचो, असलियत में अगर बहुत ध्यान दो आप तो आपका ऐसे mg है ये, जिसने पूरा फाइनल डायग्राम बनाया हुआ है। आप समझो कि मैं थोड़ी किसी और कंडीशन में बता रहा हूं आपको ऐसे, तो ये अपना mg है, देखो भाई ये अपना क्या है mg, ये अपना क्या है mg, ओके। सोचो जैसे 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 आप इसको बढ़ाते जाओगे, बढ़ाते जाओगे, बढ़ाते जाओगे, आपको लगता है mg इधर शिफ्ट होता जा रहा है, शिफ्ट होता जा रहा है, शिफ्ट होता जा रहा है। जिस इंस्टेंट पर, ध्यान समझना, जिस इंस्टेंट पर ये जस्ट गिरने वाला होगा, जस्ट गिरा नहीं है, गिरने वाला, जस्ट जस्ट गिरने वाला है, तो ये वाली तो जीरो हो गई, ये वाली N1, N2 बच गया, पर ये घूम तो नहीं रहा, चल तो नहीं रहा। तो सोचो N1 N2 का टॉर्क इसके अबाउट कितना हो गया, जीरो। पर अगर mg का टॉर्क भी जीरो होना है, क्योंकि इस इंस्टेंट पे ये गिरा नहीं है, जस्ट गिरने वाला है, क्या होने वाला है, जस्ट गिरने वाला है, गिरा नहीं है, जस्ट जैसे गिरने वाला है, आपका N1 क्या हो गया, जीरो, तो N1 का टॉर्क तो रहा ही नहीं, और N2 तो यहीं से पास कर रहा है, तो N2 का टॉर्क भी गायब हो गया। तो सोचो अगर ये घूम नहीं रहा है, यानी कि mg भी यहीं से पास करना चाहिए, तभी ये वाली कंडीशन आएगी। हाँ सर बिल्कुल सही, यानी कि जो कंडीशन उसने दे रखी है वो तब आएगी जब mg इस वाली जगह से पास कर जाएगा, बढ़ाते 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 बढ़ाते। बोलो क्लियर है क्या एकदम? अरे सोच लो, अरे पक्का? हाँ सर, जब ये बढ़ाते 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 mg यहीं से पास कर जाएगा, और जब mg यहीं से पास कर जाएगा तो मेरा थीटा ही क्या मेरा अल्फा हो जाएगा, मेरा थीटा ही मेरा अल्फा हो जाएगा। अब बस देखो ये थीटा, ये अपना 90 माइनस थीटा यहां पे आपको दिखाई दे रहा होगा, ये भी अपना क्या हो गया थीटा। और अगर ये साइन थीटा है तो ध्यान से देखो ये वैल्यू कितनी है, ये ये आर है और ये कितना है आर, ये 90 डिग्री आएगा ना ऐसे, तो ये कितना हो गया आर, तो साइन थीटा बराबर आर अपॉन आर. क्रिटिकल बात क्या थी ये समझ में आना कि जब ये जस्ट गिरने वाला होगा, जब ये जस्ट गिरने वाला होगा तो ये mg इस वाले पॉइंट से पास कर जाएगा।
ये एमजी इस वाले पॉइंट से पास कर जाएगा। बिल्कुल सही बात सर, हाँ सर बिल्कुल सही, परफेक्ट, इसलिए ऐसा आया है। क्या मेरी बात क्लियर है? और जैसे ही ये करा वैसे अपने को समझ में आ गया कि थीटा और अल्फा बराबर हो गए। थीटा और अल्फा मतलब वो वाला एंगल जो अपने को एंगल दिखाई दे रहा था ना, ये वाला एंगल अलग था, ये वाला एंगल अलग था, पर जैसे ही एमजी यहां से पास कराए दोनों एंगल बराबर हो गए। और जैसे ही दोनों एंगल बराबर हो गए तो बेसिकली मुझे ये वाला एंगल ही तो निकालना है। कौन सा वाला एंगल, फिर से समझो एक बार ध्यान से, ये वाला एंगल ही तो निकालना है मेरे को। देखो कौन सा, ये वाला, बस ये वाला, और ये कितना है, sine theta is R by R, sine theta is R by R. देखो पीछे देखो, पीछे देखो, पीछे देखो, पीछे देखो, कौन सा आंसर है, ए। बिल्कुल सही सर, सही चल रहा है, बढ़िया मजा आ रहा है। लो भाई, on the verge of rolling MG passes through point of contact. Okay, solution उतार भी सकते हो और समझ भी सकते हो। क्या पिक्चर क्लियर है एकदम? आंसर ए आ गया, अरे वाह बिल्कुल सही, परफेक्ट। क्या सवाल समझ में आया है? अरे सोच लो, अरे पक्का। अगला करें, आओ भाई अगला देखते हैं। अगला क्या कह रहा है सवाल देखो भाई, अगला कह रहा है, पढ़ते हैं। A light disc made of aluminium, a non-magnetic material, is kept horizontally and is free to rotate about its axis as shown in the figure. A strong magnet is held vertically at a point above the disc, above away from its axis. On revolving the magnet about the axis of the disc, the disc will, ध्यान समझो पहले अच्छे से, अपन ने क्या करा, ध्यान समझना अच्छे से कि एक डिस्क ली नॉन मैग्नेटिक, पर उसमें अपने इंडक्शन वगैरह तो हो सकता है, हाँ भाई, तो अपन ऐसे ली, ठीक भाई। उसके ऊपर यहां पे मान लीजिए ये इसकी एक्सेस है, तो अपन ने ये यहां पे रख दी, कौन डिस्क ऐसे थी समझना, मेरा हाथ ऐसे डिस्क है मान लो, ठीक, और ये अपनी एक्सेस है, और ये अपना, ये अपना क्या है, ये अपना मान लो जो अपनी मैग्नेट है नॉर्थ साउथ जो दे रखी है, ठीक भाई। जब ये नॉर्थ साउथ अपने को दे रखी है, अब अपन क्या करें, अब सोचो इसको घुमाना चालू कर दिया। अब जब इसको घुमाना चालू करेंगे तो सोचो मान लीजिए कि इसका नॉर्थ पोल नीचे साउथ नीचे, तो इससे जो मैग्नेटिक फील्ड निकल रही होगी वो इसमें से इस जगह से पास कर रही होंगी। अरे यस और नो, हाँ। याद करो लेंज लॉ क्या कहता है कि उसे ही नष्ट करना चाहता है जिसने उसे पैदा किया है। और अगर ऐसे मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो ऐसे मटेरियल में तो क्या उनमें एडी करंट्स आ सकते हैं? हाँ आ सकते हैं। ध्यान से टॉप व्यू आपको दिखाया हुआ है। अच्छा भाई, टॉप व्यू में ऐसे आपकी मैग्नेट ऐसे थी, टॉप व्यू दिखाया मैंने, समझ में आ रहा है, ऐसे था ना वो, ऐसे उसको टॉप व्यू में अपन ने दिखाया, तो ऐसे मैग्नेट से ऐसे फ्लक्स निकल रहा है मान लो। अब सोचो अगर आपकी मैग्नेट ऐसे ऐसे घूम रही है तो क्या ये फ्लक्स ऐसे कट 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 आगे चेंज होता जाएगा? अच्छा, फ्लक्स का चेंज होना किसी भी एक जगह इसके नीचे जो आपकी मटेरियल है, जो आपकी डिस्क है, उसमें फ्लक्स चेंज होगा तो उसे मजा नहीं आएगा, तो वो कहेगा नहीं भाई मेरा फ्लक्स चेंज नहीं करना। तो सोचो वो जो उसके नीचे वाला सर्कल है, बिल्कुल जो आपकी डिस्क थी ऐसे, ध्यान समझो अच्छे से फिर से, मान लीजिए आपकी ये आपकी एक्सिस थी और ये आपका, ये आपका ऐसे एक्सिस थी और ये आपकी मैग्नेट थी, तो इस मैग्नेट के नीचे जो जस्ट एरिया है उसको पसंद नहीं आई ये बात कि भाई मेरा फ्लक्स क्यों चेंज हो रहा है, ये तो ऐसे भाग, आगे भागता जा रहा है, तो वो इसी के पीछे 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 भागने लगेगा क्योंकि उसे बदलाव पसंद नहीं है।
क्योंकि ये उसे ही नष्ट करना चाहता है जिसने उसे पैदा किया है। तो चेंज नहीं पसंद आता इनको, तो चेंज नहीं पसंद आता तो क्या आपकी डिस्क भी ऐसे रोटेट करने लगेगी? हाँ सर, बिल्कुल करने लगेगी, हंड्रेड टेन परसेंट करने लगी। तो देखो, by Lenz law the disc also tries move in same because in the backward part of disc the flux reduces as magnet moves and as this is change in magnetic flux, so there is eddy current production which leads to production of heat. चलो हीट वाली तो बात ही नहीं करी उसने। पहली बात तो यह है क्योंकि हीट वाला तो कोई ऑप्शन ही नहीं था। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं, आप समझो उस बात को, पीछे ऑप्शन को देखो। Rotate in the direction opposite to the direction of magnetic movement, क्या है, गलत हो जाएगा। अपोजिट में क्यों जाएगा? क्या ये तो अपने नीचे मैग्नेटिक फ्लक्स मेंटेन करना चाहता है तो उसी के साथ आने का प्रयास करेगा। यस और नो? हाँ सर, हीट प्रोड्यूस होगी पर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है। नॉट रोटेट, नॉट रोटेट, जो भी हीट प्रोड्यूस हो रही है या जो भी टेम्परेचर में चेंज ला रहे हैं वो basically not rotate, not rotate में। हमारा तो आंसर कौन सा आएगा? B option, rotate in the direction, in the same direction as this. क्या एकदम बात क्लियर है? अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा भाई, अरे सोच लो। इसलिए आपका आंसर ये लिखकर आया बी। क्या आया? बी। क्या बात एकदम क्लियर है? अरे सोच लो, अरे पक्का? चलो भाई, हाँ सर ये बात हमें समझ आ गई। ठीक भाई, और बढ़िया, और सुनो और देख। अच्छा भाई थर्ड सवाल एक और देखो भाई, बढ़िया सवाल, समझते हैं अच्छे से। A small roller of diameter 20 centimeter has an axle of diameter 10 centimeter. It is a, ऐसे समझो कि एक रोलर है, रोलर समझते हो रोलर, और एक्सेल उसमें फंसाते हैं। तो एक रोलर है, उसका डायमीटर कितना है? 20, और उसके अंदर जो एक्सेल फंसाते हैं लोहे वाली, ऐसे समझो वो 10 सेंटीमीटर है। हाँ ठीक भाई, एक्सेल 10 सेंटीमीटर की है और रोलर कितने का है? 20 का। ठीक। It is on a horizontal floor and a meter scale is positioned horizontally on its scale, horizontally on its axle. ध्यान देना, ऑन इट्स एक्सेल। ओके, हमने यहाँ पे एक स्केल रख दिया, जैसे स्केल है, आप ऐसे समझो ये एक स्केल है, ठीक, टक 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 टक, ऐसे हमने उस पर स्केल रख दिया, ये स्केल, ठीक भाई। So that it moves without slipping on the axle. ये जो स्केल है इसको एक्सेल पे रखा है, ठीक, और सरफेस यहां पर है, कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल, ये सरफेस है, ठीक। अब जो आपका ये कौन, ये आपका जो स्केल है, इसको अपन जब ऐसे स्लाइड करेंगे, जब इसको ऐसे स्लाइड करेंगे, हाँ, तो ये ऊपर वाले पॉइंट पे कोई फ्रिक्शन, मतलब कोई स्लिपिंग नहीं होगी, यहां पे प्योर रोलिंग होगी। ये सवाल कह रहा है। On the axle so that it moves without slipping on the axle and the roller starts rolling without slipping after the roller has moved 50 centimeter. कौन चल गया 50 सेंटीमीटर? रोलर, यानी कि पूरा, यानी कि ये चल गया 50। ओके, तब बताओ the position of the scale will look like.
Position of the scale will look like, ये पूछा है आपसे भाई। क्या मेरी बात क्लियर है? अच्छा सर ये बात हमें समझ आ गई, ठीक भाई, कि भाई पोजीशन ऑफ द स्केल क्या होगी, ठीक भाई हमें क्लियर है। अब सुनते हैं अच्छे से, देखो भाई देखो भाई देखो भाई क्या करना है। लो भाई ये अपन ने करा। अच्छा मान लिया कि भाई ये जो आपका रोलर है, ये जो आपका रोलर है, ध्यान समझना, ये जो आपका रोलर है ये वी से चल रहा है और ओमेगा से घूम रहा है। अगर बॉटम मोस्ट पॉइंट पे प्योर रोलिंग हो रही है तो ओमेगा बराबर वी बाई आर होना चाहिए, और आर कितना होगा, 20 सेंटीमीटर। कितना होगा अगर प्योर रोलिंग है, for pure rolling, for pure rolling क्या ओमेगा बराबर वी बाई आर? हाँ सर। और आर कितना, 20 सेंटीमीटर, क्योंकि प्योर रोलिंग नीचे हो रही है, जबकि स्केल 10 सेंटीमीटर वाले पे रखा हुआ है। मैं सही तो कर रहा हूं ना? हाँ भाई, 20 और 10 ही है ना, डायमीटर है, अच्छा है तो डायमीटर है, तो अपन ने को डायमीटर, डायमीटर 20 है, तो ये आर की वैल्यू 10 होगी, आर की वैल्यू 10 होगी। अच्छा भाई रब कर देते हैं, आओ आओ, लो भाई, ठीक ठीक ठीक, लो भाई आर की वैल्यू कितनी होगी, 10 सेंटीमीटर। ठीक भाई, अच्छा ये बात अपने को समझ आ गई। अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब समझते कि भाई हमें इस जगह पे चलना था, हमें तो हमारी तो स्लिपिंग इस जगह पे हो रही थी। जब ये एक्स चलेगा तो ये पॉइंट कितना चलेगा पहले समझो। इस पॉइंट की रफ्तार समझाता हूं, देखो ध्यान से। V minus omega r equals to 0, v equals to omega r, v equal to 20 omega, omega equal to v by 20। ठीक भाई, omega equal to v by 20। ठीक भाई, ये बात आपने को समझ आ गई। Omega equal to v by 20 नहीं 10 होगा, पीछे डायमीटर दे रखा है ना, हालांकि वो कट जाएगा, ऐसे कोई दिक्कत नहीं आएगी, बट फिर भी अपन लिखेंगे सही से। ठीक भाई, अपन तो अभी आर पे लिख लेते हैं। लो भाई, तो अपनी ये वैल्यू आ गई। ठीक भाई, अब क्या करें, अब ध्यान से सुने। अब देखो कि भाई वेलोसिटी ऑफ पॉइंट ए, ये जो पॉइंट है, कोई भी घूमती हुई चीज, मान लो ये अपनी घूम रही है ऐसे चीज, इस चीज का अगर अपन ध्यान से देखें तो इस वाली चीज पे इस जगह की रफ्तार क्या होती है, किसी भी पॉइंट की रफ्तार होती है velocity of the particle with respect to centre of mass, यानी कि omega r plus omega r plus velocity of centre of mass, यानी कि वी। बोलो क्लियर? तो वही इसने लिखी v प्लस ओमेगा आर। हाँ सर ये बात समझ आ गई। अब v plus v by twenty into ten, वैसे ये टेन ट्वेंटी की जगह यहाँ टेन आना चाहिए, ये टेन आना चाहिए और ये फाइव आना चाहिए, क्योंकि उसने डायमीटर दे रखा है और रेडियस मान के सॉल्व करा, खैर उससे इतनी दिक्कत नहीं आएगी। अब देखो तो जैसे अपन ने काटा क्या वैल्यू आ गई three by two, three v by two equal to one point five v. मतलब ये वाला पॉइंट, ऊपर वाला पॉइंट जिसमें स्केल रखा हुआ है, अगर ये पॉइंट v से भागता है तो वो वाला पॉइंट उसके साथ कितने से भागेगा, वन पॉइंट फाइव वी से। यानी कि जब ये चलेगा पचास तो वो कितना चल जाएगा, कितना चल जाएगा, अरे बोलो भाई कितना चल जाएगा, वन पॉइंट फाइव वी, यानी कि पचास इंटू वन पॉइंट फाइव मतलब कितना, सेवेंटी फाइव।
बोलो क्लियर है क्या? अरे हाँ ना तो बोलना पड़ेगा भाई, शर्माने की जरूरत नहीं है। क्या मेरी बात समझ आई है? हाँ सर बिल्कुल आई है। चलो भाई क्लियर है एकदम, बिल्कुल सही। उतार लो, अच्छे से कर लो, जो, अ, अगले साल देने वाले हैं उनके लिए बहुत काम के सॉल्यूशंस हैं, ढंग से सुने अच्छे से। चलो भाई आगे चलते हैं और देखते हैं। तो 75 सेंटीमीटर आंसर दे दिया, बहुत बढ़िया, आंसर बी दे रखा है, ओके। और चलते हैं आगे भाई, मैग्नेटिज्म का सवाल पढ़ते हैं, समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। A circular coil of radius R and N turns has negligible resistance. ये रही सर्कुलर कॉइल, सवाल पढ़ता जाता हूं, समझाता जाता हूं। ये रही सर्कुलर कॉइल, ठीक भाई, नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस की कोई खास रेजिस्टेंस नहीं दी हुई। As shown in the systematic, uh, systematic figure, its two ends are connected to the two wires. ये यहां से कनेक्टेड है ऐसे, and it is hanging by those wires with its plane being vertical. ऐसे वर्टिकल में ऐसे लटका हुआ है, ठीक। अच्छा सर, तो wires are connected to a capacitor with charge Q. इस पे चार्ज Q है भाई, ठीक भाई, ये बात समझ में आ गई। Through a switch S, okay, ये रहा switch S. The coil is in a horizontal uniform magnetic field B naught parallel to the, मतलब अगर आपकी ऐसे रिंग है तो मैग्नेटिक फील्ड भी ऐसे ही है, मैग्नेटिक फील्ड भी ऐसा ही है। ये आपकी रिंग और ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड। अच्छा सर, ये बात समझ आ गई, ऐसे ही रिंग और ऐसे ही मैग्नेटिक फील्ड, ओके ठीक सर, ये बात आ गई। सो कैपेसिटर क्या है, अब क्या हुआ सुने, when the switch is closed, when the switch is closed, okay, the capacitor gets discharged through the coil in a very short time. ध्यान दें, क्योंकि इसकी नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस है, यहां कोई रेजिस्टेंस मानी नहीं। जैसे ही स्विच क्लोज करोगे क्या कैपेसिटर पागल हो जाएगा, मुझे डिस्चार्ज होना है, रेजिस्टेंस है ही नहीं, और वाह, मजा आ गया, तो खटाक से डिस्चार्ज हो जाएगा। हाँ, यानी कि फटाक से इससे कितना चार्ज फ्लो कर जाएगा, क्यू। मान लो कि इसमें करंट का बहाव होगा आई, क्या dt टाइम के लिए बहाव होगा? हाँ, तो टोटल चार्ज कितना फ्लो कर जाएगा, integral I D T equal to Q. हाँ, फटाक से dt टाइम में मान लीजिए हुआ, तो फटाक से dt टाइम में अगर ये हुआ तो क्यू बच गया। क्या मेरी बात एकदम क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, अच्छा लगा, मजा आया, बढ़िया लगा। अब क्या करें, सुने। B not parallel to the plane, short time. By the time the capacitor is discharged fully, magnitude of the angular momentum gained by the coil. Hmm, angular momentum ये कहां से आ गया? आया बताता हूं कैसे, समझो। ये जो रिंग है इसमें सोचो, अगर आप सोचो इसमें, इसमें करंट ऐसे, जैसे ये ऐसे था, ये रिंग करंट ऐसे बहा गया एकदम, करंट क्यों बहेगा, क्यों चार्ज फ्लो करा, मान लो करंट ऐसे ऐसे बहा, सोचो ऐसे, मान लो ऐसे करंट बहा, जैसे ही करंट बहा एरिया वेक्टर किधर आया, बाहर। मैग्नेटिक मोमेंट किधर आया, बाहर। हाँ, मैग्नेटिक मोमेंट किधर, बाहर। मैग्नेटिक फील्ड किधर, इधर। ओके, क्या एम क्रॉस बी किधर आया? ऊपर। एम क्रॉस बी किधर आया? ऊपर। यानी कि क्या ऐसे घूमना चाहिए? हाँ। और एकदम से सोच, एकदम से क्यों आया फटाक से, ऐसा समझ कि मान लीजिए क्यू था दस कूलम, ऐसे समझने के लिए दस कूलम था और पॉइंट जीरो वन सेकंड में फ्लो कर गया फटाक से, क्या करंट बहुत बढ़ा रहा होगा? करंट बहुत बढ़ा रहा होगा तो क्या मैग्नेटिक मूवमेंट आई ए बहुत बढ़ा रहा होगा, तो क्या एकदम से झटका लगा होगा? हाँ, और झटके से घूमा तो क्या एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा, तो क्या एंगुलर इंपल्स? हाँ सर फील तो आ रही है सर, एंगुलर इंपल्स की बात हो रही होगी सर। कैलकुलेशन तो मैं अभी दिखा दूँगा, चिंता मत करो, पहले फील तो ले हो क्या रहा है। हाँ एंगुलर इंपल्स बराबर क्या होता है? चेंज इन एंगुलर मोमेंटम, बिल्कुल सही बात sir. Integration of tau D T equal to delta L. हाँ अब देखो भाई टाउ कहां से आएगा? एम क्रॉस बी से। हाँ एम में क्या आता है? आई। हाँ क्या बात समझ आया? अरे पक्का? अरे सोच लो, अरे पक्का? चलो भाई लो भाई, तो लो भाई आ गया। अब देखो भाई ये अपने को डायग्राम जो अपन ने दे रखा था और मैंने आपको बताया कि एम क्रॉस बी का ऐसे टॉर्क लग सकता है, क्योंकि अपना बी किधर, बी तो अपना इधर है, इसने इसका दूसरा वाला व्यू दिखा दिया, ठीक है उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो, ओ हो हो, after closing switch within fraction of seconds entire charge, charge flows, charge है ये, charge flows through coil and produces impulsive torque. Integral tau dt equal to delta L. ओहो टाउ क्या है? M cross B. क्या एम और बी में एंगल 90 डिग्री था? हाँ समझ में आया था सर। तो एम बी, एम क्या होता है? आई ए, आई ए, आई ए, बोलो क्लियर है? एन क्या है? Number of turns. ओके तो ये आ गया आई ए एन, एम हो गया बी डी टी। ओके सोच के देखो, अब ध्यान से सुनना चाहिए जो कह रहा हूं। क्या ये अगर इसको ध्यान से देखो तो इसमें से एन बी ए अंदर क्या बचा? I D T. अच्छा I D T क्या है भाई? क्यू। इंटीग्रेशन नहीं आएगा ये, क्या बचा? क्यू। हाँ सर, तो आया N B pi R square Q equal to delta L. Delta L is what? Change in angular momentum. तो ये आ गया आपका चेंज इन एंगुलर मोमेंटम। अरे आया कि नहीं आया? अरे सोच लो, अरे पक्का। तो देखो पीछे आंसर क्या यही दे रखा है? हाँ सर यही दे रखा है, बी वाला। तो क्या बी आंसर आ गया अपना? हाँ सर आ गया, बिल्कुल आ गया। ये लो, क्या फील के साथ समझ आया? देखो एंगुलर इंपल्स भी लग गई, मैग्नेटिक मोमेंट भी लग गया, कैपेसिटर भी आ गया। इसीलिए कहते हैं JEE Advanced अच्छा एग्जामिनेशन होता है। ऐसे नहीं डायरेक्ट कुछ भी पूछ लिया उन्होंने, एक किसी चैप्टर से पूछ लिया, पूरी फिजिक्स मिला लेते हैं। सोचो इसमें कितना कुछ मिला लिया, टॉर्क भी मिला लिया, इंपल्स भी मिला ली, मैग्नेटिज्म भी मिला लिया, कैपेसिटर भी मिला लिया, पर सबका थोड़ा थोड़ा कॉन्सेप्ट लगा। आपको उनको जोड़ना आना चाहिए, आपको उनको जोड़ना आना चाहिए। खैर अभी आगे चलते हैं, फिर अगले सवाल की बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं पांचवें सवाल की तरह। Okay, a parallel beam of light, ध्यान से समझें, a parallel beam of light strikes a piece of transparent glass having cross section as shown in the figure below, correct shape of the emergent wave front. बिल्कुल सिंपल सा सवाल है, मैं आप, हम कई बार क्लासों में कराते हैं, हर क्लास के इलस्ट्रेशन में होता है। मान लीजिए कि आपकी लाइट ऐसे आ रही है, अगर आपका ऐसे कॉन्वेक्स लेंस है तो अपन सब लोग जानते हैं कि ये ऐसे हो जाती है, अगर ये ऐसे हो जाती है तो जो प्लेन वेव फ्रंट होते हैं वो ऐसा कन्वर्ट हो जाते हैं। बोलो होते हैं कि नहीं होते? और अगर आपका डाइवर्जिंग लेंस टाइप होता है तो जो आपके ये शेप होती है, ये ध्यान से देखो तो रेज ऐसे चली जाती हैं, तो ये ऐसे हो जाती है, तो वेव फ्रंट ऐसे बनते हैं। सॉरी, चलिए ऐसा है, ठीक ठीक भाई, ये बात अपने को समझ आ गई। अब कुछ नहीं, आप देखो तो ये ऐसी शेप है इस तरीके की, तो अगर ऐसी शेप है तो रे ऐसे जाके ऐसे जाएगी तो वेव फ्रंट ऐसा आ जाएगा, ऐसी वाले में ऐसे जाएगी, यस और नो, तो वे, तो ऐसा वाला आ जाएगा। बोलो यस और नो, हाँ भाई, तो एक दो तीन, कौन सा आंसर होगा? ए। कौन सा आंसर होगा? ए। देखो भाई वही जो आपको बताया वही करके बताया, देखो क्या आंसर आएगा, ए। ये बात समझ आई कि नहीं आई? अरे सोच लो भाई, अरे पक्का, अरे गारंटीड। चलो भाई आगे देखते हैं, आ जाओ भाई। और देखो question number six, again an open ended, an open ended U-tube of uniform cross-sectional area contains water density 10 to the power 3 kg per meter cube. ठीक भाई, initially the water level stands at 0.29 meter from the bottom. ठीक भाई, एक यूट्यूब थी, ये यूट्यूब वो वाली नहीं है जिसपे तुम ये देख रहे हो, ये यूट्यूब दूसरी वाली है। ऐसा नहीं कि तुम सॉल्यूशन यूट्यूब पे देख रहे हो सर ये कौन सी यूट्यूब है, ये अलग वाली यूट्यूब है जो फ्लूइड में पढ़ाई जाती है। तो यूट्यूब पे अपन ने बात करी साहब, यूट्यूब पे उसने बोला कि you open ended YouTube उसने दी जिसकी शेप इस तरीके की दी गई है। अच्छा भाई ठीक सर, और उसने बोला कि उसकी 0.29 metre from the bottom in each arm, 0.29 0.9 दोनों में थी। अब हमने क्या करा, एक तरफ केरोसिन डाल दिया और विच इज वाटर में इमिसिबल, हम जानते हैं केरोसिन जो है इमिसिबल होता है, इसलिए आपने देखा होगा कई बार केरोसिन को जहाँ गंदा पानी इकट्ठा हो जाता है वहां पे भी डालते हैं ताकि मच्छर वच्छर इकट्ठे ना हो, उसका कारण अलग होता है, सरफेस टेंशन वगैरह। चलो खैर कोई बात नहीं, उस पर नहीं जा रहे। तो केरोसिन ऑफ डेंसिटी इतना is added to the left arm until its length is इतना, जब तक इसी लेंथ ये ना हो जाए। As shown in the systematic figure below, the ratio of H1 by H2 of the heights of the liquid in the two arm is। देखो ध्यान से, अगर किसी ने फ्लूइड अच्छे से पढ़ा है बहुत बेसिक से तो आराम से होगा। क्या हम जानते हैं इस दोनों जगह पर प्रेशर सेम होना, फंडा बस यही लगाना है।
अगर पानी यहाँ तक इकट्ठा हो गया है और ये यहाँ तक है तो H1 by H2 का रेशियो पूछ रहा है, पर A पॉइंट और B पॉइंट पे प्रेशर सेम होना चाहिए। A पॉइंट पे प्रेशर केरोसिन प्लस लिक्विड की वजह से होगा, यहाँ पे सिर्फ वाटर की वजह से, मतलब केरोसिन प्लस वाटर की वजह से होगा, यहाँ पे सिर्फ वाटर की वजह से होगा, और दोनों का प्रेशर यानी कि बॉटम मोस्ट पॉइंट पे दोनों का प्रेशर सेम होना चाहिए। बस इक्वेशन को आगे लगाएंगे और आंसर ले आएंगे। चलो भाई अब कैसे कैलकुलेशन करी वो देख लेते हैं। आ जाओ भाई, ये अपने को समझ में आ रहा होगा H1 H2। आओ भाई देखो भाई बहुत बढ़िया, PA बराबर PB, हाँ यही तो सर ने बोला। PA, A पर प्रेशर क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर प्लस केरोसिन का pressure, rho of kerosene G into point one, point one इसकी हाइट, ये प्लस, ये प्लस है, ये क्रॉस नहीं है प्लस है, वो कंफ्यूज ना हो बिल्कुल। चलो भाई तो ये अपना, तो ये अपना प्लस, ठीक भाई। Rho W G H one minus point one, H one अगर टोटल है तो माइनस पॉइंट वन, क्या ये अपनी हाइट ऑफ वाटर हो गई into G into density of W, yes बिल्कुल सही, बराबर P A T M plus rho of water into G into H two. क्या ये इक्वेशन समझ में आई? बस अब तो क्या है कैलकुलेशन है, लो देख लो भाई, कैलकुलेशन भी देख लो तुम्हारी जो इच्छा हो। बस अब देखो इसकी डेंसिटी 800 दे रखी है, आठ सौ into point one plus आठ सौ इंटू पॉइंट वन प्लस हज़ार into H one minus point two, G G G G सब तरफ से कट गया। ये अपन ने एच वन, इसकी वैल्यू आ गई, ध्यान से देखो तो H one ten, H one minus H two, H one minus H two की value, also initial level of water in both the, ये बेसिकली अपने पास ये वैल्यू आ गई। ये क्या है two into zero point two nine. ध्यान से देखो तो दोनों आर्म्स में इसमें कोई चेंज नहीं है। ये इक्वेशन समझ आई नहीं आई पहले बताओ, अरे पक्का, अरे सोच लो। चलो भाई ये इक्वेशन आ गई ten H one minus H two equal to zero point zero two. अब हम जानते हैं कि पहले इसमें पॉइंट टू नाइन था, इसमें पॉइंट टू नाइन था, तो जाहिर सी बात है ये और ये मिला के अभी भी पॉइंट टू नाइन इंटू टू ही होगा। हाँ सर बिल्कुल सही होगा, तो two into point two nine होगा। तो बेसिकली अगर अपन ध्यान से समझें तो देखो H one minus point one plus H two is point five eight. ये कहां से आया? ये ये वाली आता है कि पानी का लेवल, भाई ये तो पहले भी यहाँ पानी भरा हुआ था, ये लेवल और ये लेवल पहले point two nine, point two nine था, तो अभी भी ये लेवल और ये लेवल क्या point two nine, point two nine ही होगा, तो इसलिए ये लेवल कितना है H one minus point one plus H two is point five eight, तो एच वन प्लस एच टू के लिए कितनी आ गई पॉइंट सिक्स एट, कितनी आ गई पॉइंट सिक्स एट। ओके, कोई बुराई वाली बात नहीं है। हमसे जो पूछा है उसको देख लेते हैं। अब हमसे क्या पूछा, फ्रॉम इक्वेशन वन, ध्यान से समझना चाहिए, ये वाली बात समझ आई कि नहीं आई? बिल्कुल आ गई सर। और ये यहां से इक्वेशन निकल के आई है। अब देखो फ्रॉम वन एंड टू, क्या H one minus H two की वैल्यू में पता है, क्या एच वन प्लस एच टू के लिए पता है, दोनों को जोड़ेंगे कि एच वन एच टू निकल आएगा, बिल्कुल निकल आएगा। सॉल्व करोगे निकल के आएगा point three five and point three three, दोनों को डिवाइड करोगे H one by H two equal to thirty five by thirty three, option B is correct. Basic funda, bottom most point of the tube पर अपना, bottom most of the point, bottom most of the point of the tube, tube पर अपना प्रेशर सेम होना चाहिए, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। बार बार कह रहा हूं, ये उनके लिए भी काम का है जो आगे एग्जाम देने वाले हैं, बल्कि उनके लिए ज्यादा काम का है, है कि नहीं? जिन्होंने दे दिया और अब उनका अगले साल कोई चांस नहीं है और वो रिपीट नहीं करने वाले, तो उनका तो निकल गया। अब खैर, गलती हमेशा पता होनी चाहिए ताकि जीवन में हम कभी कोई दोबारा अपनी गलती दोहराएं नहीं। चलो भाई, बोलो हो गया क्या छठा सवाल? हाँ सर बिल्कुल हो गया, बिल्कुल हो गया। सिक्स सवाल हो गया क्या? अच्छा भाई ठीक भाई, अब क्या करें? देखो भाई आगे चलते हैं, अब क्या करेंगे और आगे बढ़ते हैं। लो भाई अब आ गए मल्टीपल करेक्ट, सेवन से लेकर ट्वेल्व तक कौन से आएंगे? मल्टीपल करेक्ट, यानी कि एक से ज्यादा आंसर हो सकते हैं। इससे पहले क्या थे? सिंगल करेक्ट, अब क्या है? मल्टीपल करेक्ट। बोलो क्लियर है क्या? यस, लो आ जाओ भाई। तो ये एमसीक्यू हैं, मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस। ओके, पहला सवाल पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब सुनो, A particle of mass m moves in circular orbits with potential energy Vr equal to Fr. उसने बोला कि पोटेंशियल एनर्जी जब कोई पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी एफ आर टाइप है और वेयर एफ इज कोई पॉजिटिव कांस्टेंट। ठीक भाई, हम जानते हैं जो फोर्स होता है वैसे भी minus D U by D R होता है, तो हमारा एफ अपने आप आ जाएगा। खैर छोड़ो उसको अभी। Constant and R is its distance from the origin. Its energies are calculated using the Bohr model. Okay, modern physics घुसा दी सर्कुलर में। मॉडर्न फिजिक्स घुसा दी किसमें? सर्कुलर में। वैसे भी इनका पहले का साथ है, अपन जानते हैं कि ऐसा जब अपन मॉडर्न पढ़ते हैं तब भी ये होता है। खैर बोर मॉडल में हम जानते हैं, बोर मॉडल का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट था वो ये था कि भाई M V R equals to N H over two pi. याद है, एंगुलर मोमेंटम क्वांटाइज्ड होता है। क्या होता है? क्वांटाइज्ड। हाँ, तो वो वाली चीज लगानी होगी। If the radius of the particle's orbit is denoted by r, is denoted by r, and its speed and energy are denoted by v and e respectively, then for the nth orbit, कौन सा orbit? Nth orbit के लिए आपको ये रिलेशंस बताने हैं। तो बताओ क्या ये बात समझ आई? हाँ सर बिल्कुल आ गई, 110%। लो भाई, ठीक भाई, सवाल समझ आया। सॉल्यूशन देखते हैं, क्लैरिटी समझ में आएगा। ये अपने जो ऑप्शंस है ना, तो मैं अपने आप समझ में आ जाएंगे भाई इनमें क्या करना है। ठीक, ये ऑप्शंस दे रखें, ऑप्शंस दिमाग में होने चाहिए। ई निकालना है, ई निकालना है और आर और वी का। तो एक बात लॉजिकली समझो पहले, जैसे इस तरह के सवाल में मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होगा भाई, ये इन दोनों में से एक सही होगा और इन दोनों में से एक सही होगा अमूमन, क्योंकि देख दो ई के ऑप्शन दे रखे हैं और दो इनके प्रोपोर्शनलिटी वाले दे रखे हैं। खैर अपन निकालते हैं तो अपने को क्लैरिटी होगी। सुने, अब हम बहुत ध्यान से देखें कि भाई ऐसे अपना पार्टिकल सर्कल में कर रहा है, ये अपना इलेक्ट्रॉन है, इधर अपना वी है, उसने इलेक्ट्रॉन ही दे रखा है ना पीछे। अच्छा ठीक है, हाँ ठीक भाई, अब ध्यान समझते हैं। इलेक्ट्रॉन ही कोई भी पार्टिकल है, कुछ भी हो सकता है, ठीक। अच्छा भाई अब देखो अपनी पोटेंशियल एनर्जी ये थी तो फोर्स अपना आ गया माइनस एफ। हम वैसे भी जानते हैं कि भाई एफ अंदर की तरफ लगता है और माइनस एफ क्यों आया है हमें समझ आ रहा है, इसीलिए पोटेंशियल एनर्जी ऐसी आती है। और ये हम जानते भी हैं, अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वाले, अ, सर्कुलर मोशन हो रहा होगा तो हम जानते हैं ये फोर्स होता है K Q one Q two by R square, और ये प्लेनेटरी सिस्टम में चला जाता है तो ये होता है minus G M one M two by R square. तो उसी तरीके की अपनी बात है। और पोटेंशियल एनर्जी अपनी होती है किस प्रकार की, वो होती है minus G M one M two by R और K Q one Q two by R. तो उसी तरह की कहानी उसने दी, पर फोर्स आ गया अपना माइनस एफ। ठीक भाई, अब अगर अपन समझ में देखें तो एफ की वैल्यू बेसिकली जो बैलेंस कर रही है किसको कर रही है, वो ही वो फोर्स है जो अपन ने उससे निकाला, जो किसके बराबर है, M V square by R. ये जो फोर्स पोटेंशियल एनर्जी से जनरेट हो रहा है अंदर की तरफ, that is providing its centripetal acceleration और सेंट्रीपिटल फोर्स, और we can say it is basically cancelling the centrifugal force. अच्छा, दूसरी बात उसने बोला कि भाई ये तभी कंडीशन होल्ड करेगी जब आप ये मानोगे कि बोर मॉडल अप्लाई हो रहा है। बोर मॉडल अप्लाई हो रहा है मतलब M V R equal to N H over two pi, M V R equal to N H over two pi. Okay, तो ये दो इक्वेशन आ गई। बस इन दोनों इक्वेशन से खेल खेल के आंसर लाने हैं। अब जैसे अपने को पीछे देखो तो ऑप्शन में क्या क्या लाना है, एक तो वी लाना है, वी की प्रोपोर्शनलिटी और आर की प्रोपोर्शनलिटी पे अपन चर्चा करनी है, फिर ये निकाल लेंगे। तो अब निकालते हैं बस इन दोनों रिलेशन को, देखो आपको समझ में आएगी बात कैसे। M V R equal to N H over type पे तो आर और we solve करने हैं बेसिकली अब अपने को एन की टर्म्स में, तो एन की प्रोपोर्शनलिटी आ जाएगी। अब वो कैलकुलेशन दिखा देता हूं, करना तो यही है ना, दो इक्वेशन कैसे आई बोलो क्लियर। अब क्या करना है ध्यान से देखो, अपने को वी और आर निकालना है एन की टर्म्स में, तो प्रोपोर्शनलिटी आ जाएगी, बाकी सब तो कांस्टेंट ही है, F constant, M constant, R constant, two by two constant, pi constant, ये तो पहले से कांस्टेंट है। बचा कौन अपना, बचा वी, आर और एन। तो वी और आर निकालने एन की टर्म्स में, आंसर आ जाएगा। अब वही कैलकुलेशन करिए, देखो भाई कैसे करिए, देखो भाई R equal to N H over two pi M, इस इक्वेशन से लिख लिया, एफ की value M V square by R, R की वैल्यू यहां से यहां रख दी, एफ की value I M square V cube two pi N H, okay, तो वी क्यूब की वैल्यू आ गई N F H by two pi M square, okay, तो वी क्यूब प्रोपोर्शनल हो गया, बाकी सब तो कांस्टेंट है ना ये, तो V cube is directly proportional to N, तो V is directly proportional to N की पावर वन बाई थ्री। ओहो, पीछे ऑप्शन में ऐसा दे रखा है, पीछे ऑप्शन में ऐसा दे रखा है, तो v is directly proportional to n की पावर वन बाई थ्री। ओके, बात बिल्कुल अच्छे से समझ आई। और देखो फिर वही करना है, अब अपन ने आर नि, वी निकाल लिया, अब आर निकाल लेते हैं उधर करके। लो भाई कैसे निकालेंगे, देखो भाई from two R equal to N H over two pi M, क्या इस वी की वैल्यू या जो निकाली यहां पे रख सकते हैं। देखो v cube, v proportional हुआ one by N, N by three के, एन वन बाई थ्री के, ये बाकी सब कांस्टेंट है। तो देखो आर की प्रोपोर्शनलिटी कैसे दिखेगी, देखो एन और यहां आएगा एन की पावर वन बाई थ्री। तो देखो समझ में आ रहा है क्या करा है, पीछे देखो समझ में आ रहा है वो कैसे करा। देखो ये v यहां पे रखोगे ना तो बाकी सब तो कांस्टेंट है, क्या ये v is directly proportional to n की पावर वन बाई थ्री, तो n की पावर वन बाई थ्री टाइप आएगा, बाकी सब कांस्टेंट है और ऊपर n है, तो n बाई एन वन की पावर वन बाई थ्री, n की पावर वन बाई थ्री, तो बस अब क्या था ये आ गया लो वैल्यू, तो n की पावर टू बाई थ्री। ओके हाँ सर ये बात मुझे समझ आ गई, यानी कि v, यानी कि v प्रोपोर्शनल आया n की पावर वन बाई थ्री के और आर प्रोपोर्शनल आया एन की पावर टू बाई थ्री के। तो पीछे ऑप्शन देखो, लो भाई फटाफट ऑप्शन देखो। ओ हो हो, क्या ये आता हुआ लग रहा है? तो बी तो सही लग रहा है। हाँ सर सही लग रहा है ये तो, बिल्कुल सही सर, परफेक्ट एकदम। चलो भाई अब सुनो और देखते हैं। अब एनर्जी की बात, किसकी बात? एनर्जी। क्या टोटल एनर्जी पूछी गई है, क्या वो kinetic energy plus potential energy होती है? क्या kinetic energy half M V square, और पोटेंशियल एनर्जी तो एफ आर दे ही रखी, और पोटेंशियल एनर्जी तो एफ आर दे ही रखी है। हाँ सर बिल्कुल सही बात बोले आप। तो देखो ध्यान से, ओके, तो half M V square plus V R, और वी आर कितना है? एफ आर, और M V square by R, पीछे देख अपन ने क्या लिखा था, force equal to M V square by R. हाँ, तो क्या एम वी स्क्वायर की वैल्यू भी लिख सकते हैं एफ आर, क्या लिख सकते हैं? एफ आर, बहुत बढ़िया। तो वन बाई, इसको लिख सकते हैं एफ आर, तो one by two F R plus F R is three by two F R. Okay, तो थ्री बाई टू एफ, और आर की वैल्यू कहां से लाए? आर की वैल्यू कहां से लाए? पीछे से देखो ध्यान से, यहां से, ये यहां से, ये आर की वैल्यू यहां से लाए, एन एच वो टू पाई एम वी, और वी की वैल्यू यहां से लाए, यहां से। नहीं आई बात समझ, पीछे समझ में आ रहा है? अरे पक्का? तो अपन ने क्या लिखा, three by two F R, R के लिए कहां से लाए? यहां से, और इस आर में वी कहां से लाए? यहां से, और उसको रख दिया आगे, कैलकुलेशन कर ली, सॉल्व कर लिया, आंसर ही आ गया। बाकी तो आप कैलकुलेशन है। क्या आपको मेरी बात समझ आई है? अरे पक्का, मेरा ज्यादा फोकस आपको सवाल की फील कराने का है कि करना क्या है। कैलकुलेशन के लिए आपको पूरे आपके सामने लेके आ रहे हैं ताकि आपको कोई तकलीफ ना हो। क्या मेरी बात क्लियर है? अरे हाँ ना तो बोलना पड़ेगा भाई, जिसने की शर्म उसके आए नंबर कम। चलो भाई हो गया क्या? हाँ सर बिल्कुल हो गया, पक्का, डरो मत, कर सकते हो, समझ सकते हो, क्लियर एकदम? हाँ भाई, तो ऑप्शंस भी अपने आ गए, जो भी आने होंगे आ गए, बी और सी आंसर दे रखे थे पीछे, वो आ गए। बोलो क्लियर? क्या सवाल अच्छे समझ में आ गया? मॉडर्न फिजिक्स और सर्कुलर को मिलाकर, बल्कि मॉडर्न फिजिक्स सर्कुलर थोड़ी सी पोटेंशियल एनर्जी मिला ली क्योंकि फोर्स बराबर minus D U by D R लगाया। अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो तीन कॉन्सेप्ट इसमें लगाए, फोर्स बराबर minus D U by D R, ठीक है, बोर मॉडल का M V R equal to N H over two pi, बोलो क्लियर। और तीसरा अपना कौन सा लगा? तीसरा अपना रेडियस वेडियस जो अपन ने निकालने थे उनको बैलेंस करने वाला लगा लिया, बस इनसे इक्वेशन निकाल निकाल के इसमें प्रूव कर लिया, ये लगा के आंसर आ गया। क्या बात एकदम क्लियर है? अरे सोच लो भाई, अरे पक्का। चलो भाई तो आगे चलते हैं और कहानी को सुनते हैं। आठवां सवाल फिर से मल्टीपल करेक्ट आप लोगों के सामने ला रहा हूं मैं, सुनिए। The filament of a light bulb has a surface area of 64 mm square. 64 mm square. The filament can be considered as a black body. Okay, black body माना गया है, जिसका टेम्परेचर ओके ये दे रखा है, emitting radiation like a point source when viewed from, from far. बोला बहुत दूर से देखेंगे तो उसे पॉइंट सोर्स की तरह माना गया। मन में फॉर्मूला आने लगा स्टेफन्स लॉ वाले, सिग्मा ई ए टी की पावर 4। ओके, Like a source when viewed from far at night, the light bulb is observed from a distance, is observed from a distance of 100 meter. 100 metre की दूरी से देखा। Okay, assume the pupil of the eye, pupil, ये प्यूपिल पीपल वाला नहीं है, प्यूपिल आंखों की पुतली, पुतली सुना है ना, वो वाला प्यूपिल। तो हम आंख से देख रहे हैं 100 मीटर दूरी पे अपना कौन है, बल्ब, और बल्ब को ब्लैक बॉडी की तरह माना है, तो उसकी पावर लिख सकते हैं सिग्मा ई टी की पावर 4 टाइप्स, ठीक। और अपने से अपन यहां पर 100 मीटर की दूरी पर है, क्लियर। तो अगर आपने सुना भी होगा ऐसा सोलर कांस्टेंट नाम से एक चीज पढ़ाई जाती है हीट में, वो भी कुछ इसी प्रकार की होती है। The eyes of the observer to be circular with radius 3 M M. आपको हम बता दें, अभी जब हम आपको क्रैश कोर्स करा रहे थे तो हमने जब अपने सवाल छांटे थे तो उनमें सब अलग-अलग टीचर्स ने उसको रिकॉर्ड करा था, तो JEE Advanced का जो भी क्रैश कोर्स कराया था उसमें एक सवाल ऐसा हमने हमारी पीपीटी में डाला था, हमने हमारी पीपीटी में डाला था, बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही सवाल, बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही आया है ये। खैर ऐसे काफी आए हैं। खैर टेक स्टीफन्स बोल्ट्जमान कांस्टेंट इतना, विंस, ये सब आप जानते हो, विंस डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट की वैल्यू दे दी, प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू दे दी, speed of light in vacuum they the. Power radiated by the filament is in the range. अब पावर रेडिएटेड वो तो सिंपल सी बात है, आगे सॉल्व करते हैं। कैसे लिखेंगे पावर रेडिएटेड, जानते हैं सिग्मा ई ए टी की पावर 4, वैल्यू रखी, आंसर निकाल दिया। सिग्मा दे रखा है, ई दे रखा है, ई वन क्यों, ई के लिए वन इसलिए क्योंकि ब्लैक बॉडी है। एक A area, surface area, surface area भी अपने को पीछे दे रखा है, देखो भाई, देखो देखो भाई, उसने दे रखा है सरफेस एरिया इतना, तो 64 वैल्यू वैल्यू रखी अपन ने, सब कुछ करा, 64 इंटू ये करा, 64 इंटू टी की पावर 4, और ये अप्रॉक्सीमेटली अपना आंसर आ गया 141.75, 141.75। क्या ये आंसर होना चाहिए? नहीं, ये लग तो नहीं रहा। ठीक भाई, तो ठीक भाई इसे हटा देते हैं, ये वाला ये रेंज इसने अलग दे रखी है। ठीक भाई, अपना अलग, अलग आंसर आ रहा है। ठीक भाई, ये अपने लिख लिया सिग्मा ई ए टी की पावर 4। ठीक, और चलते हैं आगे और देखते हैं। आ, आगे बढ़ो, देखो भाई, अच्छा रेडिएट पावर एंटरिंग वंस। अब ध्यान समझना ये क्या करते हैं, आप जानते होंगे लोग कि अगर ऐसे पी पावर का सोर्स है और ऐसे किसी भी आर दूरी पर या डी दूरी पर आपसे इंटेंसिटी पूछी जाए तो इंटेंसिटी लिखी जाती है P upon four pi D square. मैं कोई पूरी चीज़ एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, बट आप जानते होंगे ऐसे सर्कल हेमिस्फीयर बना के करते हैं। और अगर मैं यहाँ पे कोई आंख वाँख रख दूँ ऐसे, तो उसका जो एरिया अगर ए है, जो इन्होंने पाई आर स्क्वायर दे रखा हो, तो उस इंटेंसिटी को इस एरिया से मल्टीप्लाई कर दो इनटू एरिया ऑफ आई, तो क्या इस जगह पे गिरने वाली एनर्जी आ जाती है। Radiated power entering one's eye, मतलब प्यूपिल्स आई, ठीक है, तो वो वैल्यू इसने दे रखी है। अच्छा भाई ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अब क्या करें, देखो भाई, सुनो भाई, तो समझ में आया, P by four pi R square, ये आर वो दूरी है जो 100 मीटर उसने दे रखी है, ठीक है।
आर वो दूरी जो उसने 100 मीटर दे रखी है। ठीक भाई, अब क्या करें, देखो भाई, तो P upon four pi R square into pi R square, ये पाई आर स्क्वायर उसकी आंख का एरिया है, आदमी की आंख का। ठीक भाई, अब P अपने को अपने निकाल चुके थे भाई, four pi R square, four pi R square into ये इंटू पाई, पाई ने पाई को मार दिया और ये आर का वैल्यू अपने को पीछे दे रखी है three into ten to power minus two दे रखा होगा पीछे, देखो भाई दे रखा होगा प्यूपल्स आई ऑब्जर्वर तीन एम एम, बोलो क्लियर है। उसकी अपन ने वैल्यू रख दी और इसे सॉल्व कर लिया। तो जब सॉल्व करा तो ये वैल्यू आई three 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 hundred eighteen point nine यानी कि three point one nine into ten to the power minus eight. क्या बात क्लियर है? अरे हाँ ना बोलो भाई। लो भाई एक वैल्यू ही आ गई, पीछे से मैच कर लेंगे फिर। अगर ध्यान देखो तो एक इस तरीके का आंसर आया, एक ही आया। अब हम जानते हैं कि जब भी कोई विंस डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या कहता है, लैम्डा एम इंटू टी बराबर कांस्टेंट, टी अपने को दे रखा है भाई, और लैम्डा एम अपने को मैक्सिमम वेवलेंथ निकालनी है, बी, बी की वैल्यू भी अपने को दे रखी है, और टी क्या है, टेम्परेचर, लैम्डा एम क्या है, वो वेवलेंथ होती है जिसपे मैक्सिमम एनर्जी ट्रांसमिट करता है वो। हाँ भाई, तो लैम्डा एम की वैल्यू निकाल ली, वो जल्दी lambda M T equal to B, B की वैल्यू उसने दे रखी है, टेम्परेचर आपको 2500 उसने दे रखा है, तो अपन ने इसे सॉल्व करा तो आया 1160, एक आंसर ये आ गया, पीछे से मैच कर लेंगे फिर। क्या मेरी बात एकदम क्लियर है? हाँ भाई, और ध्यान से देखो, for number of photons per second, number of photon, पहले एक बात समझो कि नंबर ऑफ फोटॉन क्या होते हैं, एक फोटॉन की एनर्जी क्या होती है, H C by lambda, H C by lambda. अच्छा, अब उसने, तुम अगर बहुत ध्यान देखो ना तो ये निकाला क्यों उसने, पीछे से समझने का प्रयास करो, क्योंकि उसने पीछे क्या बोला, taking the average wavelength of emitted radiation to be 1740, ये उसने मान लिया, तो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स, हमें डी ऑप्शन चेक करना पड़ेगा इसलिए वो निकालना पड़ा। तो total number of photons entering per second into the eye, मतलब मेरे को किसकी पावर लेनी है, आई की, तो आई की पावर हम निकाल चुके हैं, हाँ सर बिल्कुल निकाल चुके हैं। वो जो आई की पावर आई पी, वो जो आई की पावर आई पी, उस पी को अगर अपन ध्यान से देखें तो उसमें कितने फोटोन गिरेंगे, उसके लिए एक फोटोन की एनर्जी निकालनी पड़ेगी, वो कितनी है, C by lambda. Okay, per second पूछा है, ठीक, number of photons per second, तो भाई n into H C by lambda equal to P, यही पीछे कराए, देखो देखो n into H C by lambda equal to P, तो एन की वैल्यू निकाल ली, पी की वैल्यू अपन ने ऊपर से निकाली थी, ये रही, बोलो क्लियर? हाँ। एच की वैल्यू पीछे दे रखी है, सी की वैल्यू पीछे दे रखी है, लेमडा पीसी से 1740 दे रखा है, देखो भाई सारी वैल्यू डाली और क्रांति मचाई और आंसर आया ये। अब इन चारों ऑप्शन को पीछे हर ऑप्शन से देख लो, ये ए के लिए सोच लो, ये बी के लिए सोच लो, ये सी के लिए सोच लो, डी के लिए सोच लो। अब जो मैच कर रहा हो उस आंसर को देख लो, आंसर कौन कौन से मैच कर रहे हैं, देखो भाई आंसर अपने मैच कर रहे हैं B C D, A answer match नहीं कर रहा, इसलिए इस सवाल का आंसर है बी सी डी। क्या है? B C D. Okay.
आठ सवाल हो गए सर, बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। अब देखो question number nine, question number nine भाई यूनिट डायमेंशन का आया है, अगेन कैलकुलेशन है, सुने ध्यान से। Sometimes it is convenient to construct a system of units so that all quantities can be expressed in terms of only one physical quantity. इसने बोला, उसने अपनी एक नई थ्योरी बनाई कि भाई जितनी भी, मैं तो एक ही सात होती है फिजिकल क्वांटिटी बेसिक, दो सप्लीमेंट्री होती है। जो उसने बोला कि मैं तो सारी फिजिकल क्वांटिटी को एक ही फिजिकल क्वांटिटी में रिप्रेजेंट करना चाहता हूं। मान लो कि मैंने उसे एक्स मान लिया, क्या मान लिया, एक्स। उसने बोला in one such system dimension of different quantities are given in terms of quantity x. उसने बोला वो जो मैंने नई क्वांटिटी मानी ना वो एक्स मान ली, ठीक भाई। अब उसने बोला कि उस नई क्वांटिटी के हिसाब से पोजीशन यानी कि डिस्प्लेसमेंट टाइप की चीज मेरी एक्स की पावर कोई अल्फा है, alpha is what, dimension, x is what, physical quantity, जिसको मैंने बेस फंडामेंटल मान लिया। तो उसने बोला मेरा डिस्प्लेसमेंट यानी कि लेंथ जिसको मैं साथ में फिजिकल मानता हूं, उसने बोला नहीं, मैंने उसको एक नई फिजिकल क्वांटिटी की टर्म्स में एक्स की पावर अल्फा मान लिया, स्पीड को मैंने एक्स की पावर बीटा मान लिया, एक्सेलरेशन को मैंने एक्स की पावर पी मान लिया, और लीनियर मोमेंटम को मैंने एक्स की पावर क्यू मान लिया, और फोर्स को मैंने एक्स की पावर आर मान लिया। पहले ये बताओ क्या इन सब चीजों का बेसिक में तुम डायमेंशन जानते हो, क्योंकि जरूरत पड़ेगी। इसकी डायमेंशन सिर्फ एल है, इसकी क्या है एल टी माइनस वन है, एक्सेलरेशन की क्या होती है एल टी माइनस टू है, लीनियर मोमेंटम की क्या होती है M L T minus one होती है, फोर्स की क्या होती है फोर्स मास इंटू एक्सेलरेशन, तो M L T minus two. सबकी डायरेक्शन डायमेंशन मुझे पहले से आती है, हाँ भाई, पर उनको मैंने एक्स की टर्म से रिप्रेजेंट कर लिया। अब उसने चार ऑप्शन दे दिए। अब बेसिकली मैथ्स लगानी है, क्या लगानी है, मैथ्स। तो सुनो, मेरा कोई खास रोल नहीं, अब सुने ध्यान से, पर सुनते हैं अच्छे से। देखो भाई, पोजीशन x की पावर अल्फा यानी कि L इक्वल टू x की पावर अल्फा, स्पीड x की पावर बीटा यानी कि L T minus one equal to x की पावर बीटा। ओके, L को रख सकते हैं x की पावर अल्फा, तो alpha t minus one equal to x beta from equation one, यानी कि ध्यान से देखो तो t की power minus one equal to x की पावर बीटा माइनस अल्फा। हाँ सर बिल्कुल सही। तो जैसे ही ये हुआ, ध्यान से देखो, ये एक, एक कहानी यहाँ पे समझ में आ गई कि beta minus alpha equal to minus one, अभी समझ में आ जाएगा, खैर उस पर बात कर लेंगे। ये वाली कहानी यहाँ पे समझ में आ गई, इसको यूज लेंगे अभी, ठीक। अब सुनो, एक्सेलरेशन इक्वल टू एक्स की पावर पी, अच्छा ठीक भाई, एक्सेलरेशन इज एक्स की पावर पी, तो एल टी माइनस टू होती है acceleration, L T minus two is x P, ठीक। L T minus one is what, velocity, पीछे देखो तो इसने एक्स की पावर बीटा लिख लिया और टी माइनस वन को क्या लिख लिया, ये देखो इधर, ये सब इधर उधर करना है कुछ पुचुड़, सही बताऊं तो दिमाग चलाना, अच्छा इधर का उधर, उधर का इधर, कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा नहीं है, कॉन्सेप्ट तो खत्म हो गया, अब मैं इधर उधर करके दिखा रहा हूं आपको बस बस। अब क्या कर रहे हैं अपन कि L T minus one x की पावर बीटा रख दिया, इसको एक्स की पावर बीटा माइनस अल्फा रख दिया, टी माइनस वन को और एक्स की पावर पी, ओके, तो एक्स एक्स दोनों बराबर हो गए, तो ये कितना हो गया two beta minus alpha equal to P, तो एक रिलेशन ये आ गया, ओ हो हो हो, और ये alpha plus beta P equal to two beta आ गया, एक रिलेशन आ गया अपने पास। अगर पीछे ऐसा दे रखा होगा तो काम हो जाएगा। अरे यस और नो, हाँ सर, बात बिल्कुल अच्छे से समझ आई। अब क्या करें, आगे चलें और सुने। देखो भाई, और देखो लीनियर मोमेंटम दे रखा है एक्स की पावर क्यू, ओके, M L T minus one equal to X की power Q, okay. M X beta, L T minus one is what, velocity, velocity दे रखा है एक्स की पावर बीटा, तो एक्स की power Q, okay. M equal to ये आ गया, इसे ध्यान में रख लो अभी, ठीक। ऐसे फोर्स की वैल्यू क्या है, एक्स की power R, M L T minus two equal to X की power R, L T minus one कितना है, ध्यान देखो, एल टी माइनस टू क्या है, एक्सेलरेशन, तो लिख लिया एक्स की पावर पी, तो एम की वैल्यू आ गई एक्स आर माइनस पी। बोलो क्लियर। अब सोचो तीन और चार दोनों एम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्या इक्वेट कर सकते हैं, यानी कि Q minus beta equal to R minus P, Q minus beta equal to R minus P, four और फाइव जो भी अपने को दे रखा हो, ध्यान से देखो। तो from four and five Q minus beta equal to R minus P, देखो उधर Q minus beta equal to R minus P, ये रहा। बोलो क्लियर है क्या? हाँ सर बिल्कुल सही। तो इसको लिख लिया तो P plus Q minus R equal to beta, option B दे रखा होगा, ठीक है भाई। From A P plus Q minus R equal to alpha by two plus P by two, A में से निकाल लिया, उसमें से कौन सी खास बात है, इधर का उधर उधर का इधर, समझ आ गई क्या कहानी? अरे पक्का सोच लो, एक रिलेशन आ गया, एक यहां से आ गया, अब पीछे वालों से सबसे मैच कर लिया, तो आंसर आ गया ए और बी। क्या आ गया, ए और बी। बोलो क्लियर है? अरे पक्का, अरे सोच लो, अरे गारंटीड, हाँ भाई हो गया, अरे पक्के से। चलो भाई अब देखो और आगे बढ़ते हैं और सुनते हैं। A uniform electric field E equal to this I cap नीचे की तरफ is applied in a region. A charged particle of mass m carrying positive charge q is projected in this region with an initial speed of इतना. This particle is aimed to hit a target T. हम सब लोग जानते हैं अगर एक पार्टिकल फेंका गया है, चार्ज क्यू है, इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट फोर्स लगेगा, कांस्टेंट फोर्स लगेगा और एंगल पे अगर फेंका जाएगा तो पार्टिकल प्रोजेक्टाइल करेगा, तो मन में प्रोजेक्टाइल की फीलिंग आनी चाहिए। Okay, which is 5 meter away from its entry point into the field as shown systematically in the figure. Take Q by M equals to this, then अच्छा the particle hit T is projected, time इसने टाइम ऑफ फ्लाइट पूछा है, एंगल पूछा है, तो उनको 5 मीटर पे करना है। रेंज का फॉर्मूला होता है u square sine two theta by g, जानते हो नहीं जानते? और g की जगह क्या आएगा, इफेक्टिव एक्सेलरेशन, यानी कि क्यू ई बाई एम। ध्यान से देखो तो ऐसे जाएगा, क्यों? क्योंकि भाई साहब यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है नीचे की तरफ, तो चार्ज क्यू पे नीचे की तरफ फोर्स लगेगा, तो ये ऐसे जाएगा। यस और नो? हाँ, तो 5 मीटर पे अगर टकराना है तो बेसिकली यहाँ पे ऐसे टकराएगा, तो अपने को थीटा समझ में आना चाहिए, तो अपने को थीटा समझ में आना चाहिए। ओके ठीक भाई, ठीक भाई, अब क्या करें, देखो भाई ये हो गया, आप कुछ नहीं सॉल्व करते हैं सिंपल, और कुछ नहीं। देखो आगे देखो, कैसे है, ऐसे अपना पाँच मीटर पे जा रहा है, रेंज ये है। देखो भाई, consider like projectile motion, so G effective is Q E by M, जो मैंने अभी अभी बोला, range is U square sine two theta by G, इसकी वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है, पाँच दे रखी है, पाँच दे रखी है, तो अपन देखो पाँच की वैल्यू रखें और साइन टू थीटा की वैल्यू निकाल लें, पाँच रखा, यू की वैल्यू दे रखी है, साइन टू थीटा निकालना है, जी इफेक्टिव ऊपर निकाल चुके हैं ऊपर, साइन टू थीटा की वैल्यू आई रूट थ्री बाई टू, जब टू थीटा की वैल्यू आई साठ और एक सौ बीस, तो थी, क्यों मैंने साठ और एक सौ बीस लिया पहले, उसके आगे क्यों नहीं लिया, क्योंकि साठ और एक सौ बीस का आधा नब्बे से कम हो सकता है, क्योंकि एंगल ऑफ प्रोजेक्शन नब्बे से कम होना चाहिए। तो दो आंसर आए तीस और साठ, यानी कि तीस पे फेंकोगे, वो आप जानते होंगे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, तीस पे फेंको तो भी वही रेंज आएगी, साठ पे फेंको तो भी वही रेंज आएगी। तो दो आंसर आ गए तीस और साठ। टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होती है, two U sine theta by G. तो जगह टाइम अगर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन दो हैं तो लॉजिकल है कि अपना टाइम ऑफ फ्लाइट भी दो होगी, टाइम ऑफ फ्लाइट भी दो होगी, बिल्कुल होगी। तो अपन ने दो निकाल लिए, thirty degree time of flight is two U sine theta by G, और एक ये आ गई और सिक्सटी डिग्री पे ये आ गई, तो ये दोनों आंसर हो गया। पीछे से मैच कर लो, कॉन्सेप्ट आपको समझ आना चाहिए। प्रोजेक्टाइल को मिलाया गया कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड के सवाल के साथ, क्योंकि कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड में कांस्टेंट फोर्स लगता है और कांस्टेंट फोर्स लगेगा तो पाथ दो ही हो सकते हैं, स्ट्रेट लाइन और पैराबोला। पैराबोला इसलिए है क्योंकि एंगल पे फेंका गया है। तो हमें रेंज और टाइम ऑफ फ्लाइट के सवाल, मतलब दोनों का मिक्सचर आना चाहिए। प्यारे बच्चों ध्यान दो, JEE एडवांस में कोई भी सिंगल चैप्टर से सवाल नहीं आता, मिक्सचर ही कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं। क्या मेरी बात क्लियर है? हाँ सर समझ आ गया बिल्कुल। उतार लोगे क्या? अरे कर लोगे क्या? हाँ सर। आगे चलते हैं, देखो भाई आंसर आ गया पीछे बीसी, वो अपने को ठीक है। अच्छा भाई, अच्छा सवाल, बहुत शानदार सवाल, ध्यान समझें और देख सुने। Shown in the figure is a semicircular metallic strip that has thickness T and resistivity rho. Basically ये thickness T है, ऐसे ऐसे semicircular strip है ऐसे, और ये इसकी thickness T है और ये thickness T है। अच्छा भाई बात समझ आ गई। अब क्या करें, ये thickness T है। अब ऐसे अपनी स्ट्रिप है, उसने क्या बोला, if voltage V naught is, ऐसे वोल्टेज अपने लगा रखा है V naught, तो करंट ऐसे बहेगा। अगर आप ध्यान देंगे तो करंट ऐसे ऐसे बहेगा, ये ठीक ऐसे। हर जगह स्ट्रिप लोगे ना अगर करंट की, तो उसकी लेंथ चेंज हो रही होगी। It's a standard illustration of L change. Class में कराता हूं मैं आपको, सही बताऊं तो खैर बोलना नहीं चाहिए, बिल्कुल पक्का इलस्ट्रेशन लेता हूं एक ऐसा जिसमें दिखाता हूं कि देखो एल चेंज हो रहा है। जब रेजिस्टेंस वेरिएशन कराते हैं तो एल कैसे चेंज होता है, उसी पे इलस्ट्रेशन आया है, वो ध्यान से। खैर तो ऐसे एल आया, ये आ गया, ठीक भाई, अच्छी बात भाई। अब ऐसे ऐसे करंट बह रहा है, अब उसने उस पर बेस सवाल पूछे। सबसे पहले करंट पूछा। अब ये बात तो मैं समझ में आ गई भाई, करंट जो होगा ना वो सिंपली जो जो क्लास में कराता हूँ एग्जैक्टली वैसी बात है। जो करंट है ना बेसिकली वो क्या होगा, वी आई वी बराबर क्या होता है, I R. तो I R में अपन अगर अपन अपने से करंट पूछा जा रहा है तो आई बराबर वी नॉट बाई आर, तो बेसिकली आर इक्विवेलेंट निकालना है आपको, पहला पार्ट। तो फिर दूसरे पार्ट पे आएंगे। पहले अपन क्या निकालना है, आर इक्विवेलेंट। आर इक्विवेलेंट कैसे निकालें? आर इक्विवेलेंट का वैसे फॉर्मूला होता है आर का रो एल बाई ए, पर तू बहुत ध्यान से देख तो इसको तू अगर बहुत अच्छे से फील करे ना तो इसका जो ये एरिया है, इसको ये, ये एरिया ऐसे ही है, ये इसकी टी थिकनेस है और ये इसका आर वन आर टू ऐसे ही है, ठीक। तो ये एरिया ऐसे ही यूं क्रॉस सेक्शन। पर अगर आप पतली पतली स्ट्रिप्स लो यहाँ पे ऐसे एक्स पे जाके, तो आप समझो इस स्ट्रिप का, ये जो स्ट्रिप आपकी आ रही है जिनमें करंट ऐसे बह रहा है, ये स्ट्रिप की लेंथ चेंज हो रही है। अच्छा, ये जो पतली पतली स्ट्रिप्स आप लोगे ना, इन सब में क्या सेम है, यहां से लेकर यहां तक का पोटेंशियल डिफरेंस सेम है, मतलब ये सारी पतली पतली स्ट्रिप्स पैरेलल होंगी। क्या होंगी? पैरेलल। पर उनकी क्या चेंज हो रही है? It's a it's a question of changing of what? Area और लेंथ। लेंथ, क्योंकि यहां जो स्ट्रिप होगी उसकी लेंथ कम होगी, जो इधर होगी उसकी लेंथ ज्यादा होगी। अच्छा, तो सुनो सॉल्यूशन सुनो, अच्छे से समझ आएगी बात। देखो ऐसे आर पे जाके पतली सी एक स्ट्रिप ले लो डी आर की, ओ हो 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 हो, अगर आप इसको ऐसे समझो तो ऐसे होगी स्ट्रिप, ध्यान से देखना। ऐसे मैं उसका दूसरा व्यू दिखा रहा हूं आपको फील करने के लिए। ऐसे एक्स पे जाके ऐसे डी एक्स की स्ट्रिप, ऐसे इसमें करंट जा रहा है, ठीक। कंफ्यूज तो नहीं हो रहे बिल्कुल, है ना? कलर चेंज करके बताता हूँ तुम्हें मजा आएगा। ओके देखो ऐसे ऐसे जा रही है, चल जा भाई, ये ऐसे स्ट्रिप है, ये क्लियर है, ऐसे स्ट्रिप है ये, बोलो समझ आया अच्छे से? हाँ सर। तो ऐसे स्ट्रिप ली है, इसमें स्ट्रिप में ऐसे करंट ऐसे जा रहा है, तो आर पे जाके डी आर, ठीक। अच्छा भाई, ये इसकी थिकनेस ऐसे उसने बैक एंड पे दिखा रखी है वो टी थिकनेस, ठीक, जो अंदर अपन ऐसे दिखा रहे थे, ठीक। अब चलो सुने, to calculate resistance L equal to pi R. अगर आप ध्यान देखो तो करंट ऐसे जा रहा है, तो करंट का फॉर्मूला होता है, छोटी सी रेजिस्टेंस लिखूं डी आर, तो डी आर क्या होता है, रो एल बाई ए। अच्छा आप ध्यान से देखो तो rho L by A, current colour वापस डाल लेते हैं, rho L by A, rho L, सोचो ये लेंथ ऐसे एल अलोंग द करंट, क्या ये एल हुई आधा सेमी सर्कल जिसका रेडियस है ये वाला आर, यानी कि पाई आर। हाँ सर बिल्कुल सही। और एरिया, एरिया कितना, एरिया तो ये है ना, ये वाला देखो, ये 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 जो दिख रहा है ये, ये बोलो यस और नो, हाँ सर ये वाला। सोचो ये थिकनेस कितनी, टी, और ये मोटाई कितनी, डी आर, आर पे जाके डी आर लिया ना अपन ने ऐसे, हाँ तो टी डी आर, तो रो एल बाई ए, हाँ rho L by A, yes sir बिल्कुल सही बात बोले सर आप, रो एल बाई ए, हाँ भाई, तो रो एल बाई ए आ गया, एरिया लिख दिया। अब सोचो ये सारी स्ट्रिप्स जो हैं ये सीरीज है कि पैरेलल हैं, पैरेलल है क्योंकि इन सबके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम है। अगर पैरेलल हैं तो R equivalent one by R equivalent क्या one by D R one plus one by D R two, यानी कि क्या वन बाई डी आर का इंटीग्रेशन होगा।
तो डी आर को डायरेक्ट जोड़ें कि उल्टा करके जोड़ें। जो बच्चों ने पढ़ी होगी मुझसे करंट इलेक्ट्रिसिटी या मोशन में पढ़ी होगी, पक्का इलस्ट्रेशन इस तरीके का कराया जाता है, पक्का क्लास नोट्स में मिलेगा आपको पक्के से। चलो भाई, अच्छा भाई, तो D R equal to rho pi R by D by D T. Okay, अब देखो इन्होंने इंटीग्रेट करा होगा one by R equal equal to one by D R. हाँ, जो सोच रहे हैं वही आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है sir. One by R equal equal to T D R by rho pi R, T और रो पाई बाहर आ गया, डी आर बाई आर का integration L N R, L N R का integration R two by R one, ये आ गया। क्या आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आ गई? हाँ, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आई तो करंट आया V naught by R equivalent, तो ये आंसर आ गया। क्या ये आंसर पहले ऑप्शन से मैच कर रहा है? पीछे देखोगे, हाँ, अगर मैच कर रहा है तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, यानी कि एक आंसर आ गया। पर सवाल तो मल्टीपल करेक्ट है, पर सवाल तो मल्टीपल करेक्ट है। सवाल बहुत जोरदार है भाई, है ना, सवाल बहुत जोरदार है। चलो भाई ठीक, मल्टीपल करेक्ट है तो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। क्या ये वाली कहानी समझ आ गई? अरे सोच लो, अरे पक्का, अरे गारंटीड? हाँ सर बिल्कुल समझ आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई अब क्या करें, अब क्या करें, अब आगे चलते हैं। देखो भाई कंटिन्यू, ओके लो भाई इलेक्ट्रॉन्स। अब एक्चुअली उसमें पीछे अपन देखे उसने पूछा क्या है, वापस चलते हैं, पीछे दिखाता हूं तुम्हें। सवाल बहुत सुंदर है। The outer surface is at higher voltage. एक तो पता है क्लासिक इसने बना दिया सवाल को, इसने बोला कि यहाँ पे ना पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो गया। अब बताता हूँ पोटेंशियल डिफरेंस की फील कैसे आएगी। क्लासिक बात ये है भाई, जब करंट ऐसे दौड़ रहा है तो सोच के देखो इलेक्ट्रॉन्स, अगर आप बहुत ध्यान से देखो, अगर करंट ऐसे दौड़ रहा है तो ऐसे समझो इलेक्ट्रॉन्स मान लो या पॉजिट्रॉन मान लो ऐसे दौड़ रहे हैं। अब सोचो ये जब सर्कल ले रहे हैं, अब अगर ये सर्कल ले रहे हैं तो इस पर सर्कुलर एक्सेलरेशन यानी कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन इसको मिलना चाहिए, पर वो तो free to free free moving electrons होते हैं ये तो, तो इनको कौन देगा? ये इसलिए होगा क्योंकि यहां पे चार्ज एक्यूमुलेट होगा इसको ऐसे घुमाने के लिए। क्यों होगा बताता हूं। आपने कभी भी सुना होगा कि अगर आपने अगर कभी थोड़ा ढंग से पढ़ा हो कि जब ऐसे भी ऐसे करंट मूव करता है वायर में, तो ऐसे जब करंट इलेक्ट्रॉन्स ऐसे आते हैं तो उनको घुमाने के लिए यहाँ पे और यहाँ पे चार्ज का एक्यूमुलेशन ऐसे होता है कि इनको घुमा देते हैं ऐसे करके। यहाँ पे भी वही हो रहा है, घूमने वाला फंडा, यहाँ पे भी वही हो रहा है। क्या हो रहा है कि यहाँ पे थोड़ा सा चार्ज एक्यूमुलेट हुआ, यहाँ पे चार्ज एक्यूमुलेट हुआ। खुद आपको बात समझ में आएगी <clears throat> कि जो आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, सोच के देखो कि आपका जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पे चर्चा करता हूं, वो ऐसे जा रहा है, उसका रेडियस ऐसे नीचे, तो सोचो इस पर अगर आप बहुत ध्यान से समझो तो आपको ये बात समझ में आएगी कि आपकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो जो इलेक्ट्रिक फोर्स है, यानी कि यहां पे और यहां पे एक इलेक्ट्रिक फोर्स नीचे की तरफ होना चाहिए। इस जगह पे मैं मिडिल पे बात कर रहा हूं, आप कहीं पे भी, तो आप ध्यान से सोचो तो इलेक्ट्रिक फोर्स, सेंट्रीफ्यूटल फोर्स किधर होना चाहिए? नीचे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होनी चाहिए? बाहर की तरफ। तभी तो इलेक्ट्रिक फोर्स नीचे आएगा, ई ई इलेक्ट्रॉन पे। बोलो क्लियर? हाँ सर। क्या ये मेरी बात समझ में आई है? हाँ पक्का। देखो मैंने कोई गलती तो नहीं करी? नहीं भाई, सही चल रहा है एकदम। खैर मैं उसको आगे समझाने का प्रयास करता हूं जो मैं आपको कह रहा था। अब देखो Electrons move in a circular path, so they experience centripetal force due to electric field set up because of potential difference. So E should be from inner to outer, inner to outer. देखो अभी नीचे क्या, पीछे क्या मैंने इनर टू आउटर ही बनाई थी, outer surface. Therefore outer surface is at lower voltage. देखो अभी पीछे क्या समझाया मैंने, देखो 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 क्या समझाया था, देखो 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 अभी क्या समझाया था यहाँ पे, देखो कहाँ गया भूरा, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों ऊपर चाहिए, क्योंकि फोर्स अंदर चाहिए। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर से बाहर है तो electric field flows from higher potential to lower potential, higher potential to lower potential. Okay, तो एक ऑप्शन इन दोनों में से बी और सी में से, the outer surface is at higher voltage than the inner surface, the outer surface is at lower voltage than the inner surface. हाँ भाई सी वाला सही लग रहा है। अब बात आ गई डी की, डी वाला और बहुत बढ़िया, सुने ध्यान से, इसलिए कह रहा हूं बढ़िया शानदार सवाल है। हाँ भाई ये बात समझ में आ गई। To check potential difference surface let us consider. मैं तो कह रहा हूं इन्होंने पूछा नहीं, अपन तो पूरा निकाल के बताते हैं, फील करते हैं तुम्हारे लिए बढ़िया से। बोलो क्लियर? आओ, ये आर पे जाके डी आर का एक एलिमेंट ले लिया, आर पे जाके डी आर का एक पतला सा एलिमेंट ले लिया, ठीक भाई सर ले लिया। अब देखो आर पे जाके डी आर का जो पतला सा एलिमेंट लिया उसमें किसी भी इलेक्ट्रॉन पे अगर अपन बात करें तो वीडी फोर्स इधर इलेक्ट्रॉन पीछे की तरफ भाग रहा है तो उसमें इधर की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड लगेगी, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे लगेगी ये भी आपको बताया। तो D R equal to rho pi R T by D T, D I equal to, क्या कह रहा हूं वो समझने का प्रयास करना। ये डी आर पीछे जो लिखा था वही वाला है, डी आई जो छोटा सा करंट इसमें बह रहा है इस वाले सेगमेंट में, डी आई वो क्या है, वो है V naught, that is potential difference. यहां से लेकर यहां तक पोटेंशियल डिफरेंस कितना था, वी नॉट, बिल्कुल सही बात, वी नॉट इंटू आई बराबर V naught by D R, तो V naught by D R, तो ये डी आई आ गया, छोटा सा करंट जो बहा, छोटा सा, ओ ठीक भाई, तो ये छोटा सा करंट डी आई बह गया। ठीक सर ये बात मुझे समझ आई। अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, देखो भाई आगे चलते हैं, सुनो तुम्हें समझ में आएगा। अब कुछ नहीं करें, ये क्या है याद है, आई, आई का फॉर्मूला होता था N E A V D, V D is the drift velocity, V D is the drift velocity जो अपन कांस्टेंट मान लेते थे। ओके, तो N E A V D लिख दिया इसको, ये वी नॉट, ये वी अलग है, ये वी अलग है, कंफ्यूज मत होना। ये वी नॉट पोटेंशियल डिफरेंस है, ये वी ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, तो ऐसे नहीं वी ने वी को मार दिया डी बराबर जीरो, ऐसे नहीं, सन्नाटे में नहीं जाना। T D R by rho pi R, okay. अच्छा अब समझें, ये जो N E A V D लिखते हैं, इसमें जो ए होता है वो क्रॉस सेक्शनल एरिया ही तो होता है, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया तो अभी भी क्या टी डी आर ही है, तो ये ए और ए, ये टी डी आर मर जाएगा, बिल्कुल सही। तो वी डी की वैल्यू क्या आ गई, वी डी की वैल्यू यहां से आ गई V naught by rho pi R N E, rho pi R N E. Okay, ध्यान से देखो तो वी नॉट बाई आर, बाकी सब कांस्टेंट है, rho constant, pi constant, N constant, E constant, N is the number of free charges per unit volume, तो अपने के वी नॉट बाई आर लिख लिया।
ड्रिफ्ट वेलोसिटी को क्या लिख लिया? K V naught by R. अरे हाँ ना तो बोलना पड़ेगा, क्या लिख लिया? K V naught by R. हाँ सर, मजा आया। अब सुन, ठीक भाई, now as electrons move in circular path, लो भाई ध्यान से देखो और सुने आगे। पहले तो क्या यहाँ तक की कहानी समझ में आई है बिल्कुल पक्के से, वीडी की वैल्यू आ गई, ये बात अपने को समझ आ गई। क्यों इसकी जरूरत पड़ेगी, अभी तुम्हें क्लैरिटी आ जाएगी, क्योंकि वीडी से M V square by R बराबर क्यू ई में ई निकालेंगे अपन और उसमें वीडी चाहिए, इसलिए ऐसा कर रहे हैं। अब देख देख ई ई बराबर M V D square by R, क्या पीछे यही बैलेंस करने वाले थे अपन जो मैंने अभी समझाया था कि अगर ऐसे इलेक्ट्रॉन अपना दौड़ रहा है वीडी रफ्तार से और इलेक्ट्रिक फील्ड है ऊपर तो नीचे लगेगा ई ई, ये बैलेंस करेगा किसको, M V square by R को। ओके, बिल्कुल सही बात, सही बात, सुंदर। लो भाई, तो ई बराबर M V D square by R, E की value M by E R, V D, V D की वैल्यू पीछे अभी लिखी K V naught square by R, तो ये ई की वैल्यू हमने फिर ध्यान से देखो तो इसको एम ई आर के स्क्वायर को नया कांस्टेंट मान लिया, या आर को इधर ले आए, एम बाई ई और के को नया कांस्टेंट मान लिया, तो K dash V naught square by R cube, electric field ये आ गई। हाँ, कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड है भाई? ऐसे नीचे से ऊपर ऐसे, है ना। हाँ, अच्छा ये इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है कि वेरिएबल है? नहीं, ये वेरिएबल है। अब पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकाले भाई, ऊपर से लेकर नीचे तक? कुछ नहीं, V initial minus V final equal to integral E dot D R. हाँ जानता हूं मैं, क्या अपन जानते हैं V initial minus V final जो अपन पढ़ते हैं बार बार, V initial minus V final equal to integral E dot D R. हाँ, तो अगर आप ऐसे मूव कर रहे हो, ई आर का फंक्शन है तो रख दो और पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा। लो भाई, बोलो क्लियर जो बोला? हाँ, तो delta V equal to minus K dash V naught square बाहर आ गया, one by R cube D R, R one से are to limit लगाई, ये वैल्यू आई ऐसी, वो सब R one R two constant है, कांस्टेंट में चला गया। क्या delta V is potential difference is directly proportional to what? V naught square. Is directly proportional to what? V naught square. V naught square क्या है? वो जो पीछे पोटेंशियल डिफरेंस था, और वी नॉट स्क्वायर किसी, वी नॉट, वी नॉट किसके प्रोपोर्शनल है? ध्यान सुनना, आई के। हाँ, वी नॉट किसके प्रोपोर्शनल है? आई के। तो क्या डेल्टा वी प्रोपोर्शनल है आई स्क्वायर के? हाँ भाई, लो भाई खत्म। क्या सवाल अच्छे समझ में आया, यानी कि ध्यान से सोचो तो चौथा ऑप्शन भी सही है, इसीलिए कह रहा था कि बहुत बढ़िया सवाल है। इस सवाल में कुछ भी हल्का नहीं है, जोरदार है। आपको लेंथ वेरिएशन वाला रेजिस्टेंस निकालना आना चाहिए, आपको बेसिकली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की कहानी समझ में आनी चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए कि मुड़ता कैसे है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आना चाहिए, फिर आपको ई डॉट डी आर निकालना आना चाहिए, तभी जाके आप इसे कर सकते हो, वरना करना संभव नहीं है। क्या मेरी बात क्लियर है?
हाँ सर, चलो भाई आगे चलते हैं। देखो भाई, देखो भाई अब क्या करें। चलो भाई बढ़िया सवाल था पिछला, ऑप्शन आपको समझ में आ गए, क्लियर है क्या एकदम? चलो और बढ़िया सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, अगेन बढ़िया सवाल। पानी पी लें, बहुत देर हो गई। आ जाओ भाई, सुने क्या कह रहे हैं। As shown systematically in the figure, two vessels contain, two vessels contain water solutions. ठीक भाई, उसने बोला N1 N2 दो वाटर सॉल्यूशंस हैं at temperature T of potassium permanganate KMnO4 के सॉल्यूशन है। हमें क्या मतलब फिजिक्स में तो कई लोग ये देख के सोचा फिजिक्स में केमिस्ट्री का सवाल डाल दिया। खैर, of different concentrations N1 and N2, N1 greater than N2 molecules per unit volume. ठीक, ये डेल्टा एन इक्वल टू, अच्छा इनमें जो डिफरेंस है ना वो N1 की, ये N1 ये N2, N1 बड़ा है N2 से, पर इनका डिफरेंस बहुत छोटा है N1 से, ये बात उसने बताई, आगे कैलकुलेशन में काम आएगी। When they are connected by a tube of small length L and cross sectional area S, ये इसका S area और L length, KMnO4 starts to diffuse from the left to the right. ज्यादा कंसंट्रेशन है तो डिफ्यूज करना चालू कर दिया through the tube. Consider the collection of molecules to behave. अच्छा आइडियल गैसेस मान लिया इसने, लिक्विड देख के डरो मत, आइडियल गैस मान लिया तो आइडियल गैस तो हमें आती है, PV equal to nRT। हाँ अब तो मजा आ गया, अब तो कर लूंगा, अब डिफ्यूजन से मत डरो। And the difference in their partial pressure in the two vessels causing the diffusion. जो पार्शियल प्रेशर है जाहिर सी बात है वॉल्यूम डिफरेंस की वजह से आएगा, उसकी वजह से ये इधर चलने लगेगा। ठीक भाई, तो speed v of the molecule is limited by the viscous force minus beta v on. जब यहां से यहां ये जा रहा है, कौन सा N1 वाला, यही जाएगा ना सॉल्यूशन, तो ये थोड़ी जाएगा, इसमें तो जा, इसमें तो कम है कॉन्सेंट्रेशन, तो ये वाला निकलेगा N1 वाला। तो जब ये N1 वाला निकलेगा तो ये रफ्तार v से निकलेगा मान लो, तो जब v रफ्तार से निकलेगा तो विस्कस फोर्स इस पे पीछे लगेगा माइनस बीटा v, वो इसने दे रखा है, माइनस इसलिए opposite to velocity on each molecule where beta is a constant, neglecting all, all terms of the order delta n square. जब भी डेल्टा एन का कोई टर्म बनेगी आगे अपने को दिखाई देगा तो उनसे उड़ा दें, ऐसा उसने बोला है। Which of the following is are correct? K B is the Boltzmann constant, R by N A, R by N A. चलो भाई ठीक है, हम वो जानते हैं। तो R by N A, N is क्या होता है एवोगैड्रो नंबर, और आर क्या होता है अपना, वो अपन जानते हैं यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। क्या चलो उसको छोड़ें, आगे बढ़ते हैं। The force causing the molecules to move across the tube is, पहला पार्ट, ये वाला पार्ट, फोर्स, प्रेशर। ओके, अब देखो ध्यान सुनो, प्रेशर से फोर्स, प्रेशर बराबर फोर्स की बात हो रही है, प्रेशर से लाया जाता है, प्रेशर इनटू एरिया। हाँ कुछ तो बात हो सकती है। चलो भाई सुने, आप सॉल्यूशन देखो। मान लो कि यहाँ पे प्रेशर P1 है और यहाँ पे प्रेशर P2 है, इधर वो आइडियल गैस टाइप माने अपन, तो कंफ्यूज क्यों हूं, गैस बोल ही दिया उसने। अच्छा P वा, क्या मैं इक्वेशन लगा सकता हूँ, PV बराबर NRT? हाँ भाई बिल्कुल लगा सकते हूँ। अच्छा वॉल्यूम की बात उसने कर ली N बाई we, तो ये तो क्या के की टर्म्स में लिखी जा सकती है? बिल्कुल लिखी जा सकती है, क्योंकि उसने एन जो दिया है number of moles per unit, number of moles होते हैं ना एन आर टी। अच्छा आप देखें, अब ये जो अपना अपने जो ये वाली कहानी से दे रखी है ये एन, हाँ, अब देखो इसको ध्यान से, क्या P one, P one को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, ध्यान समझो, force is delta P S और P one into S minus P two into S, क्या कहानी समझ में आई? और पी वन को क्या लिख सकते हैं, N one K T S. N one K T कहां से आए? यहां से आए, P V equal to N R T से, P V equal to N R T से। क्या अपन सब लोग जानते हैं, क्या अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं, P equal to N is mass of molecules upon जो भी अपन लिखते हैं R N R T by V. और जो एन वन आपको दे रखा है, क्या वो पार्टिकल्स पर यूनिट वॉल्यूम ही दे रखे हैं? हाँ, पर क्या आर बाई वी यानी कि R by N A Avogadro number क्या के बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। यानी कि क्या इसको लिख सकते हैं, N one K B T. K B is what? Boltzmann constant. K B is what? Boltzmann constant. Okay, confuse तो नहीं हो रहे बिल्कुल। एन वन क्या था? Molecules per unit volume, molecules per unit volume. नहीं आया? अरे सोच लो, अरे पक्का? हाँ भाई, तो यहां से यहां की कहानी समझ में आ गई। तो ये अपन ने लिख लिया। अब जब अपन लिख लिया तो इसका क्या है, N one minus N two K B T S, so delta N K B T S equal to delta N K B, यही तो ऑप्शन वन है, यही तो ऑप्शन वन है, बिल्कुल सही बात। बेसिकली लिक्विड को आइडियल गैस मान के सॉल्व कराया है, इसलिए बच्चे को टफ लग रहा है। आइडियल गैस डायरेक्ट लिख देता तो हमें कौन सी दिक्कत आनी थी, अगर आइडियल गैस डायरेक्ट लिख देता तो हमें कौन सी तकलीफ आने वाली थी, बोलो क्लियर है? उसने एन वन को मॉलिक्यूल्स पर यूनिट वॉल्यूम लिख दिया तो आप मोल से कंफ्यूज हो गए। मोल क्या होता है भाई, इतने ग्राम में इतने पार्टिकल है, ठीक, वो नंबर ऑफ मोल से अपन वहां से कहानी लाते हैं, इस नंबर ऑफ पार्टिकल से ले ली, उसमें इतना कंफ्यूज क्या होना है, ठीक भाई, चलो भाई और आगे सुने और दूसरे पार्ट्स को देखते हैं। अब उसने ध्यान से देखो उसने क्या करा, उसने फोर ये, ये इसने क्यों करा मैं पहले पीछे समझाता हूं आपको। उसने क्या बोला, फोर्स बैलेंस इंप्लाइज, ये फोर्स लग रहा है यहां से यहां तक जब ये ट्रेवल कर रहा है, बिल्कुल लग रहा है, तो अगर ये कांस्टेंट वेलोसिटी से यहां से यहां जा रहा है लिक्विड, तो ये फोर्स अगर इसको फोर्स को अपोज नहीं कर रहा होता है, जो अपन ने पहले पार्ट में निकाला ये वाला फोर्स, इस वाले फोर्स को अगर कोई अपोज नहीं कर रहा होता तो क्या इसकी वेलोसिटी बढ़ जाती? पर बढ़ नहीं रही, कांस्टेंट से जा रहा है। इसका मतलब इसे अपोज कौन कर रहा है? ये वाला फोर्स, यानी कि इस फोर्स को ये वाला फोर्स बैलेंस कर रहा है। कौन सा? ये वाला विस्कस फोर्स। कौन सा फोर्स? विस्कस फोर्स, ये रहा। क्या मेरी बात एकदम क्लियर है? हाँ, वही उसने अगले वाले स्टेप पे कराया। देखो ध्यान से क्या करा है, समझो अच्छे से। Beta V, beta V equal to into N one S into L. N one क्या है? Number of particles. उसने क्या बोला, ध्यान समझना, कंफ्यूज नहीं होना एकदम। उसने क्या बोला ध्यान से, ऑन ईच मॉलिक्यूल, हमारा कंसंट्रेशन कितना है? N1, कितना है? N1। एक वॉल्यूम में, एक इसमें कितने निकल रहे हैं बोलो भाई? वेलोसिटी v अगर है और L लेंथ है तो कितने निकल रहे हैं पार्टिकल एक ट्यूब में? जब पूरे, जब अपनी पूरी ट्यूब की अगर अपन बात कर लें तो इसमें कितनी वॉल्यूम का लिक्विड है? L into S, L into S, ये रहा भाई L into S, और उसमें कितने पार्टिकल्स है? N1 per unit volume, तो इसको मल्टीप्लाई कर दो तो क्या इतने पार्टिकल हुए? और एक पार्टिकल पे कितना फोर्स लग रहा है? बीटा we, तो अपोजिशन में टोटल फोर्स कितना हो गया? इतना। और ये किसको बैलेंस कर रहा है? जो आपने ऊपर निकाला था, हाँ, तो ये इक्वेट कर दिया, एस ने एस को मार दिया, एरिया ने, तो ये आंसर आ गया। बोलो भाई आया कि नहीं आया? अरे सोच लो, अरे पक्का? हाँ सर। तो विस्कस फोर्स वो जो आपने आइडियल गैस मान के करा था उसके हिसाब से आ गया, तो हमें कहानी भी समझ आ गई। हाँ सर। और देखो, और पीछे क्या ऑप्शन थे और दिखाता हूं, देखो भाई, total molecules going through the tube per second is this delta n, rate of molecules, यानी रेट पे बात होनी है, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स। अब देखो समझ में आ जाएगा क्या करा अपन ने। देखो भाई, क्या अपने पास ये आ गया, ये आ गया, हाँ भाई। अब सुने, n equal to total number of molecules, n equal to total number of molecules, dn by dt is S into V into N1। जाहिर सी बात है, ये जो अपनी dn by dt है, टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, क्या S into V, S क्या है एरिया, V क्या है स्पीड, N1 क्या है number of particles per unit volume. हाँ भाई, तो अपन ने लिख लिया S into V into N1, S into V into N1। तो S की वैल्यू क्या आ गई है? Delta N K B into T, जो भी लिखनी थी अपने को। और V के लिए अपन कहां से लाए होंगे? V के लिए अपन पीछे से ले आए, यहां से, यहां से ये रहा V के लिए, यहां से ले आए, ये रहा बीटा V जो अपन बात कर रहे थे ना, वो ये रहा, वो यहां से उठा के ले आए अपन। बोलो क्लियर है? अरे सोच लो, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो बिल्कुल? अरे पक्का ये कंफ्यूज नहीं होना। ये S इंटू we क्यों आया? मान लो कि अपन V लेंथ की dn by dt, number of particles crossing, तो एक सेकंड में कितनी लेंथ चल जाएंगे अपन V, तो कितनी वॉल्यूम चल जाएंगे S into we, तो ये वॉल्यूम हो गई जो एक सेकंड में चले, इंटू एन वन, तो number of particles in one second आ गए, तो dn by dt आ गया। और V कहां से ले आए? यहां से, और V जैसे यहां पे रखा तो ये आंसर आ गया। बोलो क्लियर? हाँ भाई। अब dn by dt की वैल्यू ये आ गई। अब उसने लास्ट ऑप्शन क्या पूछा है? देखो भाई, as delta n increases decreases with time, so number of molecule decreases. जैसे जैसे डेल्टा n क्या है, delta n N1 minus N two है, क्या N1 minus N two समय के साथ घटेगा? हाँ सर बिल्कुल घटेगा, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन N2 वाली साइड बढ़ेगा और N1 वाली साइड घटेगा। हाँ सर, अगर ऐसा होगा तो लॉजिकल है कि हमें कहानी करनी पड़ेगी। तो delta N decreases with time, so number of molecule decreases with time, मतलब आपकी जो रेट ऑफ चेंज, रेट जो जिस रेट से डिफ्यूज हो रहा है वो कम हो जाएगी। वो क्या हो जाएगी? कम।
बिल्कुल सही। तो ये बारहवां सवाल, तो अपना सेक्शन टू भी खत्म हो गया, सेक्शन टू भी खत्म हो गया। चलो भाई अब सुनो। हाँ भाई, अब बात हो रही है तीसरे सेक्शन की। कौन से सेक्शन की? तीसरे, जो मैं न्यूमेरिकल वैल्यू वाला था। कैसा था? न्यूमेरिकल वैल्यू वाला, मतलब इंटीजर नहीं, न्यूमेरिकल वैल्यू, जो आंसर आएगा वो आपको भरना होगा। तो अगले छह सवाल वैसे हैं, पहले छह सवाल सिंगल करेक्ट आए, फिर अगले छह सवाल मल्टीपल करेक्ट आए जिनमें एक से ज्यादा हो सकते हैं। अब अगले छह सवाल बात हो रही है न्यूमेरिकल वैल्यूज की। चलो भाई सवाल से चालू करते हैं। थर्टीन, कौन सा? Thirteen, put a uniform metre scale horizontally on your extended index fingers with the left one at 0, 0, 0 centimeter and the right one at 90 centimeter. देखो भाई, मान लो ऐसे स्केल इंडेक्स फिंगर्स में रख लो, ठीक। उसने बोला एक इंडेक्स फिंगर तो आप रखो नब्बे जीरो सेंटीमीटर पे, एक रखो नब्बे पे। तुम नोट करना एक बात, तुम है ना ऐसे ऐसे स्केल रखो और ऐसे ना, पहले ऐसे ही समझते हैं, मजे वाली बात करते हैं, ऐसे ऐसे उंगली को चलाओ, जैसे कोई एक चलने लगेगी देखना, ये चलिए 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 चलिए, और देखो अपने आप ये चलने लग गई। दूसरी वाली देखा तूने, देख फिर ये चलने लग गई, ओ ये देख फिर ये चलने लग गई, ऐसा करके देखना ऐसा हो रहा है, हाँ अरे जादू है, अपने आप होता है ऐसा। क्यों होता है? उसका लॉजिक इस सवाल में है, इसलिए सवाल खूबसूरत है, इसलिए सवाल खूबसूरत है। तो सुनते देख फिर से देख कैसे करते हैं, ऐसे अपन इंडेक्स फिंगर्स, इंडेक्स फिंगर समझते हो। <clears throat> अब देखो भाई ऐसे चलाओ, पहले इस, दोनों का अंदर की तरफ सरकाते हैं, ऐसे टंग, देखो पहले सर की, हाँ, और अब अपने आप ही सरकने लग गई, हाँ, अरे फिर अपने आप ही सरकने लग गई, हाँ, ऐसा होगा करके देखना, ऐसा नहीं मैं कोई जबरदस्ती कर रहा हूं, तुम्हारे सामने कर रहा हूं, यस और नो। हाँ, ये सवाल इस फंडे पे बेस्ड है, ये सवाल इस फंडे पे बेस्ड है। कैसे? ध्यान से सुनो, आप समझते हैं अच्छे से। देखो भाई स्केल को यहां रख देते हैं अभी, फिर चेंज कर देंगे। लो भाई अब देख क्या करें क्या करें, पेन कहाँ गया, ये रहा। ओके, उसने बोला कि put a uniform metre scale horizontally on your extended index fingers with the left one at 0, 0 centimetre and the right one at 90 centimetre. Okay, तो अगर अपन जो स्केल पे बात करें उसको एक को तो जीरो पे रख लिया और दूसरे को नब्बे पे रखा, एक मीटर का स्केल था, ठीक भाई, तो इसको दस सेंटीमीटर इधर रखा, ठीक भाई। उससे हुआ क्या वो मैं समझाता हूं। When you attempt to move both the finger slowly towards the center, initially only the left finger, कौन सी? लेफ्ट फिंगर। अच्छा इसका लॉजिक समझाता हूं तुम्हें, मजा आएगा। Finger slips with respect to the scale and the right finger does not. After some distance the left finger, ऐसा हुआ क्या पहले समझने का प्रयास करो तुम। ऐसा समझो ऐसे स्केल है, अच्छा अगर ऐसे अपना स्केल है तो ऐसे समझो कि मैं ऐसे उंगली रख देता हूं, कैसे देखो ये उंगली एक को तो जीरो पे रख दी और एक को समझो नब्बे पे, यहाँ पे ये मिडिल है ऐसे, ठीक। तो अगर बहुत ध्यान से समझे ना तो ये एन वन, ये एन टू, ठीक। अगर तुम बहुत लॉजिकली समझो तो ये एन वन एन टू, क्या N one plus N two, अगर बैलेंसिंग की बात करें क्या N one plus N two M G के बराबर होगा? हाँ बिल्कुल होगा। और अगर सेंटर के अबाउट से देखें तो आपको समझ में आएगा, सेंटर के अबाउट अगर टॉर्क बैलेंस करें तो लिखा जाएगा एन वन इंटू पचास इक्वल टू एन टू इंटू चालीस।
इस बात को फील करना। तो N1 plus N2 mg के बराबर है और N1 और N2 में कौन बड़ा है, कौन बड़ा है भाई? इसकी 50 वैल्यू है तो कौन बड़ा है, ये 50 है और ये N1 है, तो आपको समझ में आएगा N2, तो N2 को बड़ा होना पड़ेगा। N2 किससे बड़ा है, N1 से। इसका मतलब, अच्छा दोनों जगह आप ध्यान से देखो तो काइनेटिक फ्रिक्शन स्टैटिक फ्रिक्शन दोनों जगह, दोनों के लिए सेम है, जो कि 0.40 0.32 है। अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो N2 बड़ा है N1 से, तो N2 यानी कि जो आपकी, यानी कि जो आपकी ध्यान समझो तो आपकी जो लेफ्ट हैंड वाली फिंगर है और जो राइट हैंड वाली फिंगर है, उसमें जो इधर वाली फिंगर है उस पे स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू म्यू N2 ज्यादा होगी, तो उसके फिसलने के चांसेस कम होंगे। हाँ, इसीलिए देखो क्या बोला, इनिशियली ओनली द, ये मैंने ऐसे इसी जरूरत नहीं थी इस सवाल में, फील करने के लिए बताया। Initially the only the left finger slips with respect to the scale, with respect to the scale and the right finger does not. बोलो क्लियर? हाँ, तो ऐसे अगर मैं ऐसे ऐसे समझू तो ये वाली फिंगर बाद में हिली, ये पहले। बोलो क्लियर? हाँ, इसलिए ऐसा हुआ। ठीक। Does not. After some distance the left finger, जैसे कि मैंने आपको समझाया था, लेफ्ट फिंगर अपना रुकना चलना चालू कर दिया। मान लीजिए ऐसे ये जीरो था, ये नब्बे था, तो देखो अपन ऐसे हिलाना चालू करा, तो पहले ये हिली, ये हिली, ये हिली, ये क्यों हिली, बोलो क्लियर है? हाँ भाई, फिर ये हिलना चालू हो गई थोड़ी देर बाद। अच्छा ठीक भाई, अब देखो उसने क्या करा, अब ध्यान समझते हैं, आओ देखो भाई इसको यहाँ रख देते हैं, आइए चेक करते हैं। हम्म, one start slipping then the right finger stops at, उसने क्या बोला, left finger slips with respect to the scale and the right finger does not. ठीक, after some distance the left finger stops and the right one starts slipping. आप समझो जब आप इसको सरकाओगे तो सरक रही है ऐसे, पर एक जगह जैसे जैसे इधर सरकेगी, लॉजिकली समझो, जैसे जैसे इधर सरकेगी, ये मेरे हिसाब से इसकी वजह से नहीं चल रहा है क्या, इसको हटा के देखते हैं, टिक टिक, हाँ चल गया, देखो जादू, ओके। तो जब ये इधर से इधर सरकाएँगे तो हमें समझ में आता है कि ये N1, ध्यान से देखो N1, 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 ये जब इधर से इधर सरकाएँगे तो 50 कम होगा, तो N1 बढ़ता जाएगा, N1 बढ़ता जाएगा, तो क्या इसके स्लिप होने के चांसेस कम होते जाएँगे। एक कंडीशन ऐसी आएगी जब ये भी बोलेगा मैं नहीं स्लिप करूँ, तो ये बोलेगा कोई बात नहीं मैं कर लेता हूँ, फिर ये स्लिप करना स्टार्ट करेगा, फिर ये अंदर सरकेगा, ये इसने बोला। And the right one starts slipping, then the right finger stops at a distance XR from the center. उसने बोला इसको फिर हिलाना चालू करा, पर फिर ये XR पे आके हिल गया, क्योंकि जब ये घटेगा तो फिर इसका जो स्टैटिक फ्रिक्शन है वो बढ़ने लगेगा, और ये कुछ देर बाद बोलेगा अब मैं नहीं स्लिप करूँगा, तो फिर ये करने लगेगा। तो आपसे जब ये दूसरी बार वापस चलकर रुकेगा, तो एक पहली बार ये चला, ये रुक गया, फिर ये चला, ये जहाँ पे रुकाना वो पूछा गया है आपसे।
सवाल की फील आनी चाहिए तभी मजा आएगा भाई। बोलो आई कि नहीं आई? अरे पक्का, अरे गारंटीड, अरे आगे बढ़ जाऊं क्या? अच्छा लो भाई, लो भाई, लो भाई, चलो भाई, ये देख क्या करा। F B D of rod initially पहले N one, N two, F one, F two जो मैंने अभी सिखाया, अभी आपको बताया था वही वाली कहानी। By balancing torque we conclude N two greater than N one, so F two greater than M one, इसलिए ये वाला स्लिप करेगा F two greater than F one, इसलिए ये वाला स्लिप करेगा और ये वाला स्लिप नहीं करेगा। पर जैसे जैसे ये पास आएगा एन वन की वैल्यू बढ़ती जाएगी, एन वन की वैल्यू बढ़ेगी तो एक वैल्यू ऐसी आएगी जब ये स्लिप करने से मना कर देगा, जब ये स्लिप करने से मना कर देगा। अच्छा सर, तो मान लो कि एक्स वन दूरी पर सेंटर से स्लिप करने पे मना कर देता है। अच्छा भाई, तब क्या कंडीशन होगी? ध्यान से देखो, जब ये स्लिप करने से मना कर देगा तो इसका काइनेटिक फ्रिक्शन, मान लीजिए इसने एक्स वन दूरी पे मना कर दिया, जब इसे मना करा तो इसका काइनेटिक फ्रिक्शन, इसका जो मैक्सिमम रोकने वाला, क्योंकि हो क्या रहा था समझे इस बात, जब ऐसा समझो कि जब ये स्लिप कर रहा था, ये ऐसे और ये इधर था, तो ये वाले जब उंगली ऐसे स्लिप कर रही थी ऐसे, तो उंगली पे फ्रिक्शन किधर लग रहा था पीछे, पर इस पे किधर लग रहा था इधर, ये था काइनेटिक। इस काइनेटिक फ्रिक्शन को बैलेंस कौन कर रहा था? इसका स्टैटिक। पर जैसे जैसे उंगली इधर आ रही थी N1 बढ़ रहा था, N1 बढ़ रहा था, तो काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू बढ़ रही थी। जब ये बढ़ते बढ़ते इसके स्टैटिक के बराबर हो गई तो फिर ये स्लिप करना बंद कर देगा और ये चालू कर देगा। हाँ, अब देख, तो F K mu K N three, mu K N three equal to mu S N four. हाँ, कहानी तो समझ आई सर, कहानी तो समझ आई। बढ़िया सवाल है, जोरदार, शानदार, मजेदार। ओके, अब क्या करें? लो भाई, तो as rod does not move, only left finger slips, so F net equal to 0, तो mu k N3 equal to mu S N4, 0, mu k कितना 0.32, 0.32 into N3 equal to 0.40 into N4, तो torque net about centre equal to 0। अच्छा, सेंटर के अबाउट तो 0 ही है, तो क्या लिखेंगे? ये x1 है, है ना, x1 into N3, x1 into N3 equal to N4 into 40। बोलो क्लियर? हाँ सर, बिल्कुल सही। और N3 plus N4 किसके बराबर है? mg के। खैर वो अपने को जरूरत नहीं है, इन दोनों को डिवाइड कर लो। जैसे डिवाइड करोगे N3 N3 मर जाएगा, N4 N4 मर जाएगा, क्या निकल आएगा? x1। जैसे इन दोनों डिवाइड करोगे, क्या ये तो अपन ने रोटेशनल इक्विलिब्रियम इक्वेट करा, ये अपन ने फोर्स इक्वेट करा। So this is the equation of translational equilibrium, this is the equation of rotational equilibrium. बिल्कुल सही बात सर। अब इन दोनों को डिवाइड कर दिया, जैसे डिवाइड करा N3 N3 cut गया, N4 N4 cut गया, जैसे ये कटा, देखो ध्यान से, जैसे ही डिवाइड करा एक्स वन के लिए हो गई बत्तीस। ओके, यानी कि बत्तीस सेंटीमीटर पर जब लेफ्ट हैंड वाली ये अपनी चल जाएगी तो ये स्लिप होना बंद हो जाएगा और इसके बाद कौन स्लिप होना चालू हो जाएगा? Right hand side, right hand side वाली फिंगर। अभी बत्तीस पे फिक्स हो गई। अब सिचुएशन ये हो गई, ध्यान समझना, हाँ, कौन फिक्स हो गई? बत्तीस पर ये वाली। कहां से बत्तीस? इधर से आया था सेंटर से। ओके, ये बत्तीस और ये अपना चालीस। ओके, अब कौन स्लिप करेगी? ये वाली। अब ये वाली स्लिप करेगी, ये एक्स वन तो अपने को पता है। अब देखो जैसे ये रुक गई, अब इसमें कौन सा फ्रिक्शन लगने लग गया? कौन सा लगने लग गया? रुक गया तो स्टैटिक। अब इधर चली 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 चली, मान लो जब तक ये, ये कब तक चलेगी? अब इसमें क्या लगने लग गया? काइनेटिक। जैसे जैसे चलने लगी चलने लगी चलने लगी चलने लगी, क्या एक्स बी दूरी पर या एक्स आर दूरी पर जो उसने निकालने के लिए बोला है, क्या एक्स आर दूरी पर ये दोनों फिर बराबर हो जाएंगे? हाँ, तो फिर से वैसी इक्वेशन देखो भाई, देखो F net equal to zero mu S N five, ये जो बाद वाली लास्ट वाली एक्स वन वाली बत्तीस पे, म्यू के एन सिक्स, ये तो zero point four zero N five, हाँ zero point three two N six, okay zero point three two क्यों लिखा बोलो, क्लियर है? हाँ, क्योंकि काइनेटिक है इधर अब। और N five X one, N five X one इस सेंटर के अबाउट टॉर्क बैलेंस कर रहे हैं, N five X one equal to N six X R, फिर से दोनों को डिवाइड करो, एक्स वन की वैल्यू पता है बत्तीस, क्या एक्स आर की वैल्यू निकल आएगी? हाँ, किसी लिए निकल आएगी, इसकी वैल्यू तो पता है ना बत्तीस, एक्स आर की वैल्यू निकल आएगी, लो भाई निकल आई, कितनी देखो भाई zero point four zero by बत्तीस, एक्स आर की वैल्यू आई पच्चीस पॉइंट छह। One of the finest conceptual questions जो JEE Advanced ने इस बार पूछा, मजा आया सवाल करके, विदाउट कंफ्यूजन, सॉलिड कॉन्सेप्ट, जोरदार। क्या आंसर समझ आया? क्या सवाल समझ के भी मजा आया? अरे आया कि नहीं आया? जो बच्चे इस साल तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो बढ़िया क्लासिक सवाल है, है कि नहीं? अरे पक्का, अरे सोच लो। चलो भाई, जोश और खरोश रखना है, सुनानी ऐसे नहीं बहुत देर हो गई, परेशान हो गए, हम भी तो बहुत देर से कर रहे हैं कि नहीं, समझो अच्छे से। चलो भाई और चलते हैं। हाँ भाई, तो अगला सवाल क्या है? अगला सवाल सुनते हैं। पिछले वाला बहुत बढ़िया था। When water is filled carefully in a glass, one can fill it to a height h above the rim of the glass due to the surface tension of water to calculate h. Actually बताता हूं मैं आपको, कभी बहुत ध्यान दिया हो तो ऐसे ग्लास में पानी भरते हैं ना, धीरे धीरे भरो, बहुत स्लो स्लो, तो बहुत ध्यान से देखोगे ना तो जो ग्लास जितना, ग्लास जितनी हाइट का है उसे थोड़ा सा पानी और ऊपर तक आ जाता है, हल्का सा बहुत, फिर झलकता है। वो जो हल्का सा ऊपर आता है ना, वो सरफेस टेंशन की वजह से होता है। वो इस सवाल में पूछा हुआ है, वो इस सवाल में पूछा हुआ है। अच्छा, वो इस सवाल में पूछा हुआ है। अब देखो क्या पूछा उसने, the shape of the water above the rim as a disc of thickness h। उसने बोला वो जो डिस्क बनेगी ना एक, जो हल्का सा पानी होगा, उसकी हाइट को एच मान लो, ठीक मान ली। हैविंग सेमी सर्कुलर एजेस, उसने बोला उसको सेमी सर्कल मान लो, ऐसे बढ़िया एकदम ठीक मान ली।
As shown systematically in the figure, when the pressure of water at the bottom of the disc exceeds what can be withstood due to the surface tension, the water surface breaks near the rim and water starts flowing. Surface tension, यहाँ पे जो प्रेशर क्रिएट हुआ वो अगर ये जो सरफेस टेंशन झेल सकता है उससे ज्यादा हुआ तो ये पानी ढुल जाएगा and water starts, starts flowing from there. ये तो डेंसिटी ऑफ वाटर, ये तो डेटा दे रखा है उसने। पहले बताओ क्या बात समझ आई। अब उसने पूछा कि if the wa-, density of water is this, its surface tension and the acceleration due to gravity is this. अब उसने अपने से क्या पूछा, ध्यान समझते हैं। अब सवाल में क्या करना है, देखो भाई एच पूछा बेसिकली उसने, देखो ये अपनी सिचुएशन है। एक बात याद करो पहले कि अगर कभी भी ऐसे एच हाइट के लिक्विड में, ऐसे एच हाइट के लिक्विड में, ऐसे एच हाइट के लिक्विड में अगर इस दीवार पे प्रेशर पूछते थे तो क्या करते थे, याद है? फोर्स पूछते थे, सॉरी, तो लिखते थे एवरेज प्रेशर जो होता था rho g h by two, rho g h by two, rho g h by two, h by two क्यों, average pressure into projected area, याद है? हाँ सर, ये होता था। अब समझो कि ये जो आपकी लिक्विड है इसको इधर से कोई सपोर्ट करने वाला तो है नहीं, तो इस वाली जगह एवरेज प्रेशर क्या है, रो जी एच बाई टू। हाँ, अब मान लो कि रेडियस are है, तो ऐसा फील करो कि ऐसे ऐसे डिस्क है, तो समझो ऐसे कि बाहर की तरफ प्रेशर यानी फोर्स जो बाहर की तरफ लग रहा है, जिसको सरफेस टेंशन ऐसे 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 रोकेगा, कौन सा सरफेस टेंशन, ये वाला, तो क्लियर, ऐसे सरफेस टेंशन लग रहा है यूँ, क्योंकि सेमी सर्कल है पूरा, तो टी अंदर की तरफ, यस और नो, टी इंटू ये पूरा सर्कल टू पाई आर, क्या सरफेस टेंशन अंदर की तरफ लगा रहा है? हाँ, T into two pi R, बिल्कुल सही, T into two pi R. वो किसको बैलेंस कर रहा है, ये rho g h by two pressure into projected area. अब प्रोजेक्टेड एरिया समझो ऐसे कैसे, ये एच है, ये क्या है एच, और ऐसे पूरा घुमाओगे तो एरिया कितना बन जाएगा, एच इंटू ये लेंथ कितनी, टू पाई आर, बिल्कुल सही। तो that is equal to rho g h by two into rho g h by two is the average pressure into area is h into h into two pi R again. तो टू पाई आर ने टू पाई आर को मार दिया, तो एच स्क्वायर, एच की वैल्यू क्या आई, under root of two T by rho g, two T by rho g, two T by rho g को पीछे से सॉल्व कर लो, आंसर आएगा थ्री, वैल्यूज दे रखी है आपको टी रो और जी की, आंसर आएगा थ्री पॉइंट सेवन फोर। कितना आएगा, थ्री पॉइंट सेवन फोर हो गया। बोलो क्लियर? इसका एक तरीका और है पर बता नहीं रहा हूं, खुद ट्राई करना। एक और तरीका हिंट दे देता हूं, याद है ये प्रेशर होता है यहाँ पे कर्व्ड सरफेस का, T one by R one plus one by R two, try करना, ठीक है। सॉल्यूशन देखोगे नीचे तो उसमें दिख भी जाएगा, पर तुम खुद ट्राई करना। चलो भाई, ये अपना सवाल हो गया फोर्टीन। लो भाई और देखो फिफ्टीन देखो भाई, one end of a spring of negligible Unstretched length and spring constant K is fixed at the origin 0, 0. A point particle of mass m carrying a positive charge q is at its other end, ठीक है। The entire system is kept on a smooth horizontal surface, ठीक है। When a point dipole P pointing towards the charge Q, देखो डाइपोल है, याद करो डाइपोल से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है, two K P by R cube, तो क्या इसमें फोर्स लगेगा बाहर की तरफ, हाँ, तो क्या बाहर जाएगा, वही हो रहा है। On a smooth horizontal surface, when a point dipole P pointing towards the charge Q is fixed at the origin, the spring gets stretched to a length L and attains a new equilibrium. उसने अब अटेन कितनी कर ली लेंथ L, उसने नई इक्विलिब्रियम पोजीशन आ गई, attains a new equilibrium position. If the point mass is now displaced slightly, उस नई इक्विलिब्रियम पोजीशन से अगर हम डेल्टा इसको हिलाएं थोड़ा सा, फोर्स लगने के बाद, डाइपोल के फोर्स लगने के बाद थोड़ा सा हिलाएं, तो from its equilibrium position and release it is found. तो हमें सोचो अगर हम इसको थोड़ा सा ऐसे हिलाएंगे तो क्या वापस ऐसे ऐसे नाचेगा? उसकी इसने फ्रीक्वेंसी पूछी है, द वैल्यू ऑफ डेल्टा, यहाँ पे K by M, K is the spring constant और एम इज द मास। क्या सवाल समझ में आया? प्योर मैथमेटिक्स है, दो तरीके से कर सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे, पोटेंशियल एनर्जी से कर सकते हैं, फोर्स से कर सकते हैं, जैसे अच्छा लगे वैसे करें। हमने पोटेंशियल एनर्जी से करा हुआ है, सुने देखो आप सब लोग जानते हो एज वी नो कि फ्रीक्वेंसी होती है one by two pi under root K by M. ध्यान सुनते चलो, so we can observe K S D square U by D X square. अपन जानते हैं फ्रॉम इक्वेशन कौन सी, अपन जानते हैं U equals to half K square, D U by D X equals to K X. तो जब अपना D square by D X होता है वो के होता है। तो उसने समझाने का प्रयास करा कि के की जगह क्या अपन इक्वेशन में D square U by D X square को भी मान सकते हैं। तो अपन यू को लिख लेंगे एक्स की टर्म्स में, यू को लिख लेंगे किसकी टर्म्स में, एक्स की टर्म्स में। तो आपको कहानी समझ आने लगेगी, बस और कुछ नहीं। बोलो क्लियर? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी से करने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक भाई, ये बात <coughs> समझ आ गई। और देखें, <coughs> सुने, ये अपने को कहानी समझ आ गई। So the above concept, let us find potential energy of the system. अब पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं, यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं डाइपोल की वजह से, डाइपोल की वजह से यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या है, ध्यान से देखो, दो पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे जब आप आगे चले जाओगे तो इक्विलिब्रियम पोजीशन से, एक तो स्प्रिंग में पोटेंशियल एनर्जी होगी, एक डाइपोल और चार्ज के बीच की इंटरेक्शन पोटेंशियल एनर्जी होगी। डाइपोल की वजह से यहाँ पोटेंशियल क्या होता है, याद करो KP by are square, तो KP Q by R square जो होगा ना वो डाइपोल की पोटेंशियल एनर्जी इंटरेक्शन एनर्जी हो जाएगी, और जो अपनी स्प्रिंग होगी उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, हाफ के एक्स स्क्वायर। क्या होगी, हाफ के एक्स स्क्वायर। ठीक भाई, बात समझ आई। अब देखो उसने यही करा, हाफ के X square plus K P Q by X square, K P by R square होता है ना, K P Q by X square, half K X square, उसको एक्स इलोंगेट कर दिया, क्या कर दिया, एक्स इलोंगेट। ठीक भाई, ये अपने को बात समझ आ गई। अब अगर अपन बहुत ध्यान से देखें तो d U by D X equal to K X minus two P Q by four pi F naught X cube. बोलो क्या ये बात एकदम क्लियर? हाँ sir, d U by D X लिखा। For equilibrium d U by D X यानी कि फोर्स किसके बराबर होना चाहिए, किसके बराबर होना चाहिए, जीरो के। ठीक भाई, लो भाई जीरो के बराबर कर दिया, तो ये वैल्यू आ गई।
K L equal to two P Q by four pi epsilon naught L cube. बोलो क्लियर है क्या? अरे पक्का? हाँ भाई, कंफ्यूज मत होना, जो L naught initial natural length थी वो अपने आप कैंसिल आउट हो जाएगी, इसलिए उसको कंसीडर नहीं किया है, इसलिए आराम से आंसर आएगा, चिंता नहीं करनी, वो अपने आप कट जाता है। ठीक भाई, तो two P Q by four pi epsilon naught L cube आ गई, दूसरी इक्वेशन आ गई। अब देखें डिफरेंट, डिफरेंट मतलब डिफरेंशिएट इक्वेशन वन जो पीछे थी, ये वाली इक्वेशन कौन सी, देखो ये वाली, इसको डिफरेंशिएट कर लो एक बार और, क्यों? क्योंकि अपन को D square U by D X square चाहिए, तो ठीक है अपन ने इसको डिफरेंशिएट कर लिया, लो भाई डिफरेंशिएट करा तो देखो at equilibrium x equals to L, क्या D square U by D X square की वैल्यू ये है? बिल्कुल है। From two put value of this, ये अपन ने पीछे से यहाँ पे जो निकाली ना अपन ने, ये रही देखो ये वाली, इसको अपन ने के एल रख दिया इस वाली जगह में, ठीक, ये यहाँ पे यहाँ रख दिया, जैसे ये रखा तो देखो ये के प्लस थ्री के हो गया, तो टोटल कितना आ गया फोर के। तो जैसे ही फोर के आया इस फ्रीक्वेंसी में रख दो और आंसर आ गया, सॉल्व करा आंसर आया थ्री पॉइंट वन फोर। फिर मैं कह रहा हूं आप फोर्स वाले से भी कर सकते हो, एक हमने करके आपको दिखा दिया, ऐसा कोई बहुत कंसेप्चुअल सवाल नहीं था, खैर फंडे, फंडा तो था भाई, डायपोल की इंटरेक्शन एनर्जी भी थी, पर आपको बात समझ में आनी चाहिए, तो आप फोर्स से भी कर सकते हो, पोटेंशियल एनर्जी से भी कर सकते हो, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे कर सकते हो। क्या बात एकदम क्लियर है? अरे पक्का? अरे सोच लो। चलो सोलवा सवाल, consider one mole of helium gas enclosed in a container at initial pressure P1 and volume V1. It expands isothermally to volume V1. पहले उसको isothermally 4 V1 तक ले गए, फिर उसको एडियाबैटिकली ले गए 32 V1 तक। The work done by the gas during isothermal and adiabatic expansion processes are. Work done के सवाल हैं, आप सब लोग जानते हो वर्क डन बाय आइसोथर्मल में क्या होता है, NRT ln V2 by V1, और एडियाबैटिक में क्या होता है, P1 V1 minus P2 V2 upon gamma minus one. वही लगाने वाले, ध्यान से सुनो, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सम, समझते चलो अब। तो पहले पी वन वी वन था, टी था, आइसोथर्मली ले गए फोर पी वन टी उतना का उतना ही रहा, एडियाबैटिक ले गए तो देखो फोर वी वन से थर्टी टू वी वन ले गए, टेम्परेचर चेंज हुआ होगा क्योंकि एडियाबैटिक प्रोसेस है, ये अपने को प्रोसेस डायग्राम वाइज समझाया गया है। और देखो ध्यान से, अगर अपन बहुत ध्यान से समझें तो अपने को समझ में आएगा टी डैश कैसे निकालें, टी वी की power gamma minus one equal to constant, ये रिलेशन आप जानते हो, तो गामा की वैल्यू फाइव बाई थ्री दे रखी है, टी डैश की वैल्यू आई टी फोर वी वन से फोर वी वन से थर्टी टू यहाँ से लेकर यहाँ तक लगाया तो टेम्परेचर आ गया टी बाई फोर, मतलब ये टी डैश की वैल्यू आ गई टी बाई फोर, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, अब देखो, अब ध्यान समझते चलो, जो एडियाबैटिक में वर्क डन होता है वो क्या है, P one V one minus P two V two या फिर N R T one minus T two, तो N R T minus T by four, five by three minus one, three by two, समझ में आ रहा होगा क्या कर रहे हैं, T minus T by four, three by two N R, three T by four, तो nine by eight N R T, adiabatic का वर्क डन आ गया। लो भाई, और देखो अगर अपन आइसोथर्मल की बात करें तो N R T L N V two by V one चार गुना करा तो ये अपना इसका वर्क डन आ गया। जब इसका वर्क डन आ गया तो two N R T L N two आ गया। अब दोनों का रेशो पूछा है तो दोनों का रेशो ले लिया, रेशो ले लिया जिसकी वैल्यू ये आई, सॉल्व करा आंसर आया वन पॉइंट सेवन सेवन। कोई बहुत टफ सवाल नहीं, कैलकुलेटिव सवाल है, आपको घिसना आना चाहिए। हमने स्लाइड्स इसलिए बनवाई ताकि सोचो स्लाइड बनाने के बावजूद भी इतना टाइम लग रहा है, क्योंकि समझाने में बहुत जाता है, ताकि आपको कोई तकलीफ ना हो। अच्छे से उतार लो बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी तकलीफ के। चलो भाई, ये बात हमको समझ आ गई। अब आगे चलते हैं। देखो भाई, a stationary tuning fork, again ध्यान से समझो, कोई बहुत कोई खास सवाल नहीं है। A stationary tuning fork is in resonance with air column in a pipe. Air column in a pipe, आप जानते होंगे अगर ऐसे air column in a pipe पे होता है तो उसकी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है वो we by four L होती है, क्योंकि लेमडा बाई फोर के बराबर होता है, L equal to lambda by four. याद है कि भूल गए हो? हाँ सर, तो फोर एल के बराबर होता है, तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है वी बाई फोर एल। ठीक भाई, the tuning fork is moved with the speed of 2 metre per second in front of the open end of the pipe and parallel to it. अगर हमारा यहाँ पे एक ट्यूनिंग फॉर्क था, उस ट्यूनिंग फॉर्क को हमने इसके पैरेलल ऐसे दौड़ाया 2 मीटर पर सेकंड से, तो जाहिर सी बात है कि ये डॉपलर वाली कहानी हो गई, क्योंकि अब जो आपकी बीट फ्रीक्वेंसी होगी, जो फ्रीक्वेंसी होगी पाइप के लिए, वो थोड़ी अलग हो जाएगी। The length of the pipe should be changed for the resonance to occur with the moving tuning fork. उसने बोला पहले ऐसा था, अब अगर मूव कराने लग जाएं तो क्या ट्यूनिंग फॉर्क यानी कि resonance कॉलम पाइप की लेंथ अलग होनी चाहिए? हाँ होनी चाहिए। The speed of sound in air is 320, the smallest value of the percentage change required in the length. उसने बोला कि अगर आप ऐसा करोगे तो क्या लेंथ में चेंज करना पड़ेगा। पहले समझो कि जब अपना ट्यूनिंग फॉर्क दौड़ने लगा तो जाहिर सी बात है उसकी apparent frequency for the tube change हो गई, तो लेंथ भी चेंज होगी। हाँ सर, क्योंकि we change नहीं हो रहा, एल चेंज होगा तभी तो फ्रीक्वेंसी चेंज होगी। अब देखो सिंपल सॉल्यूशन आ जाइए। पहली बात, for open pipe F equals to N V by four L, अगर एन वन ले लें तो वी बाई फोर एल, हम सब लोग ये जानते हैं। तो पहला अपना एल वन आ गया और अपन एल वन अपना पहला आ गया। Now due to Doppler effect अपना कौन मूव कर रहा है? अगर इस पाइप में अपन देखें तो सोर्स मूव कर रहा है, सोर्स पास में मूव कर रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो फॉर्मूला लगाएंगे we observer move नहीं कर रहा तो 320 प्लस माइनस 0, 320 क्योंकि पास दौड़ रहा है तो माइनस आएगा 2 इंटू इनिशियल फ्रीक्वेंसी एफ वन, तो 320 by 318 F one is the frequency of final वाली। ठीक है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो अपना एल टू आएगा वो आएगा V by four L two. Change क्या है? L two minus L one, L two minus L one. क्या ये पहली और तीसरी इक्वेशन समझ में आ रही है? जो बीच में क्या दूसरे की बात हो रही है, क्या वो भी समझ में आ रहा है? हाँ सर, बिल्कुल समझ में आ रहा है। चलो भाई और बढ़िया भाई, और देखते हैं। अब अपन ने क्या करा, बेसिकली दोनों को डिवाइड कर दिया। वो जो इक्वेशन अपने पीछे थी इनको दोनों को क्या कर लिया, देखो ध्यान से, इसको और इसको डिवाइड कर लिया। एफ टू की वैल्यू यहाँ से उठा के यहाँ रख दी तो अगली इक्वेशन आ गई। अगली इक्वेशन क्या आई, लो भाई देखो भाई, ये आ गई three twenty by three eighteen V by four L one equal to V by four L two. आगे देखो और L two by L one का रेशो आ गया। ये परसेंटेज चेंज क्या है, delta L by L into hundred, तो L one minus L two by L one into hundred.
L one by L two की वैल्यू यहाँ से अपन निकाल सकते हैं जो अपने को दिखाई दे रहा है। जैसे ही करोगे आंसर आता हुआ नजर आ जाएगा। अब सॉल्व कराएं, टिक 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 टिक, ये 0.62 से 0.625 के आसपास आता है, तो 0.62 से 0.63 के बीच में आंसर ले सकते हो आप, परेशान ना हो। 0.63 होगा तो होपफुली वो भी सही होगा, इतनी गड़बड़ नहीं करेगी JEE आपके साथ, इतना अन्याय नहीं करेगी। क्या मेरी बात क्लियर है? अरे पक्का? चलो भाई अगला सवाल सुनो, अगेन प्योर कैलकुलेटिव, ध्यान से देखो क्या है। A circular disc of radius R carry surface charge density sigma. एक सर्कुलर डिस्क है जो चार्ज कैरी कर रही है और आपको ये बात समझाई गई है कि भाई चार्ज सिग्मा वेरी कर रहा है, वेरी कर रहा है तो जाहिर सी बात है इंटीग्रेट करना पड़ेगा, वो ही करा गया है। Where sigma naught is a constant and r is the distance from the center of the disc, electric flux through a large spherical surface that encloses the charge disc completely. अगर इसके बाहर मैं इसका पूरी एक क्लोज सरफेस ले लूं तो इससे फ्लक्स कितना निकलेगा? Total charge Q by epsilon naught. Total charge Q, total charge Q ही तो लेगा, तो टोटल क्यू निकाल लें, क्यू डायरेक्ट नहीं निकाल सकती क्योंकि सिग्मा वेरिएबल है, तो क्या करना पड़ेगा? Integrate. Electric flux through another sphere surface of radius r by four. अगर सोचो इसके रेडियस पूरा नहीं क्लोज करें, आर बाई फोर पे ले लें, तो आर बाई फोर में कितना चार्ज होगा, क्या वो इससे फ्लक्स होगा? Q dash by epsilon naught. तो बेसिकली आपको क्यू और क्यू डैश निकालना है। क्यू पूरा चार्ज है और Q dash R by four की डिस्क का चार्ज है। अब बात है क्यू कैसे निकालें, क्योंकि सिग्मा वेरिएबल है, सिग्मा वेरिएबल है तो आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। आइए इंटीग्रेट करते हैं, देखते हैं। अगर अपन मान लें सिग्मा वेरिएबल है तो आर पे जाके, आर पे जाके रामलालो श्यामलालो, आर पे जाके डी आर की एक विड्थ ले लें, डी आर की अगर विड्थ ले लें तो उसका छोटा सा एरिया कितना हुआ, two pi R D R into sigma. क्या ये छोटा सा डी क्यू चार्ज हुआ? क्या इंटीग्रेट टोटल चार्ज निकालने के लिए क्या इंटीग्रेट करना पड़ेगा जीरो से आर, तो Q enclose by epsilon naught अपना फ्लक्स होगा। एक बार इंटीग्रेट करोगे जीरो टू आर, एक बार इंटीग्रेट करोगे zero to R by four, बस यही करा है। देखो एक बार आर बाई फोर तो zero to R, R by four, लो भाई zero to R, zero to R करा, आर बाई फोर तक रखा तो एक आंसर आपका ये आ गया। लो भाई बोलो क्लियर है, आर बराबर आर तक तब ये वैल्यू आ गई, और एक बार आर बाई फोर तक तो ये वैल्यू आ गई। ये समझ में आया क्या करा इसने, पहले जनरल आर तक निकाल लिया, अब एक बार छोटे आर की वैल्यू क्या रखनी है, आर, तो ये आ गया। एक बार आर की वैल्यू क्या रखनी है, आर बाई फोर, तो ये आ गया। दोनों का क्या ले लिया, रेशो, तो ये आ गया 6.4। बोलो क्लियर है क्या? अरे पक्का। मैंने प्रयास करा कि मैं ज्यादा आपको कैलकुलेशन में ना उलझा के कॉन्सेप्ट की तरफ ध्यान दिलवाऊं, बाकी कैलकुलेशन तो आपको आनी चाहिए।
आशा करता हूं कि आपको ये सॉल्यूशन काम के रहे होंगे, जरूर देखें, फ़ायदा रहेगा जो बच्चे तैयारी करने वाले आगे, और ये निरंतर काम आते रहेंगे। तो मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अपनी एनालिसिस भी अभी देने वाला हूं, तो उसको भी ध्यान से सुने कि जो एनालिसिस उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बल्कि दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, जो भी इस बार एग्जाम दिया है और जो देने वाले हैं। क्या मेरी बात क्लियर है? चलो भाई, तो मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जोश बनाए रखिए, अगर नंबर कम भी आ रहे हैं तो होश नहीं खोना है, जोश बना के रखना है, तो जीवन का हर पड़ाव हम पार कर लेंगे, कोई भी तकलीफ हो हम पार कर लेंगे। क्या मेरी बात क्लियर है? चलो, मुझे सुनने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.